ओके, स्वागत है सभी का, नमस्कार सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए फटाफट से। हाँ जी, डेट डिक्लेरेशन हो गई है, 21 तारीख फिक्स हो चुकी है। अब फटाफट से जो है जुड़ जाइए, अब टाइम खराब मत करिए, ना मैं करूंगा ना आप लोग करिएगा, और जल्दी से जल्दी जो है क्लास को शेयर कर दीजिएगा, बस इतना एक बार कहूंगा। और फिर जो है जल्दी से जल्दी जो है क्वेश्चनों की ओर बढ़ूंगा। Gunjan Modi, good evening sir, good evening. चलिए राकेश मीणा जी, चलिए चलिए, कल्पना पाठशाला जयपुर कोचिंग आपके पास पड़ता है, बिल्कुल ठीक है। हाँ जी, पाठशाला ओके, 21 ओके, हाँ जी हाँ जी, चलो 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 चलो, एक बार फटाफट से जुड़ जाइए जल्दी से जल्दी। राकेश जी, वीआईपी जी, विपुल जी, है ना, चलिए चलिए चलिए। Pradeep Jat ji, good evening, good evening Pradeep भाई। चलो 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 चलो, फटाफट से जुड़ जाइए सभी, सभी एक बार जल्दी से जल्दी जुड़ जाए, ताकि जो है बार बार जोड़ने को कहना ना पड़े मुझे, और फटाफट से जुड़ जाएगा। आज मई का current affairs पढ़ेंगे। और एक बात मैं आपको बता दूं, इन current affairs से बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं है। इन current affairs से बाहर जो है वो आपका एक सिंगल प्रश्न नहीं जाएगा। Good Meena ji, good evening ji sir ji, good evening. सभी फटाफट से जुड़ जाइएगा। Okay Vishal Lokwal ji, good evening. सभी को जो है स्वागत है, सभी का अभिनंदन। सभी लोग जुड़ जाइएगा फटाफट से। जो है अपन राजस्थान जीके को भी कवर करेंगे। राजस्थान जीके के ऐसे प्रश्न जो काफी टफेस्ट हैं, जो लेवल के हैं, जो आते हैं, उसको लेकर के भी मैं बात करूंगा, ठीक है। Alisha ji good evening, good evening Alisha ji. सभी एक बार फटाफट से जुड़ जाए और सभी जो है क्लास को शेयर कर देंगे। मनीष भाई चलिए, स्वागत है आप सभी का Pathshala Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तमन्ना खान जी गुड इवनिंग। चलिए, तो सभी विद्यार्थी जुड़ चुके हैं और सभी जो है क्लास को शेयर कर दीजिएगा, सभी तक पहुंचा दीजिएगा। पहला प्रश्न जो है मैं आपके सामने शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। पहला प्रश्न जो है, हाँ, इससे उम्मीद है सारी, इससे ही उम्मीद है, उम्मीद रखनी है और 100% आपका काम हो जाएगा। इससे उम्मीद भी रखनी है और उम्मीद क्या रखनी है, 100% जो है वो आपका क्या हो जाएगा, काम हो जाएगा। तो आप चिंता मत करिएगा, आपका काम जो है वो 100% हो जाएगा। 100% जो है यहाँ से आपको प्रश्न में, परीक्षा में प्रश्न मिल जाएंगे, है ना। 100% जो है आपको परीक्षा में प्रश्न मिलेंगे। मैं बैठा हूं, आपको जो है टेलीग्राम पे वगैरह पे जहां जहां पे जो जो पीडीएफ शेयर की जा रही है प्लीज उसको एक बार रट लीजिएगा, है ना, आराम से। हाँ हाँ जी कुमावत जी, है ना, थोड़ा सा उसको रट लीजिएगा, आपके सारा काम हो जाएगा, आपका सब हो जाएगा। फिर से देखिएगा, अगला अपन शुरू करते हैं, है ना। देखो, किस द्वारा लिखित नॉन फिक्शन किताब स्मोक एंड एसेज जुलाई 2023 में रिलीज की जाएगी। अभी ये किताब रिलीज नहीं की गई है और किसके द्वारा लिखी गई है, है ना, जिसको रिलीज जो है वो 15 जुलाई 2023 को की जाएगी। इसको रिलीज जो है वो कब की जाएगी, 15 जुलाई 2023 को। जब जुलाई का current affairs पढ़ेंगे उसमें भी फिर से ये पुस्तक का नाम आएगा, क्योंकि जब रिलीज की जाएगी तब जो है तब की भी जो है डेट की जो है क्या की जाएगी, बात की जाएगी। तो यहाँ पर जो है नॉन फिक्शन किताब स्मोक एंड एसेज जुलाई 2023 में जो है रिलीज की जाएगी। अब ये पुस्तक जो है किसने लिखी है? ठीक है, तो ये पुस्तक जो है वो अरविंद अडिंगा ने लिखी है। अब एक पुस्तक का प्रश्न आ जाएगा, किसका आ जाएगा? तो ये पुस्तक जो है किसने लिखी है? अरविंद अडिंगा ने। पुस्तक कौन सी है? स्मोक एंड एसेज, जुलाई 2023। हमेशा ऐसे याद रखना है कि जो अडिग व्यक्ति होगा उसको आप कितना भी कर लो, स्मोक मतलब होता है धुआं, वैसे तो धुआं होता है लेकिन अपन नशे से निकाल देंगे, है ना। स्मोक मतलब होता है धुआं, लेकिन अपन निकाल देंगे नशे से। और ये जो है कोई भी व्यक्ति जो होगा वो नशा जो है, जो अडिग व्यक्ति होगा वो तो नशा करके ही रहेगा, उसको आप कितना भी समझा लो, अडिग व्यक्ति जो होगा वो बिना नशे के कभी नहीं रहेगा, तो वो नशा करके ही रहेगा, ठीक है, याद रखिएगा। ये हो जाएगा पहला क्वेश्चन, मेरे साथ लगे रहिएगा, आपका एक भी प्रश्न जो है बाहर नहीं जाएगा, 100% चीजें मैटर जो है यहां से मिलेगी। देखिए 68वां होंडाई फिल्म फेयर अवार्ड जो है 2023 जो है किस सर्वश्रेष्ठ फिल्मों को दिया गया, ठीक है। तो ये बुलबुलैया आई थी, 2 आई थी, जुग जुग जियो, बधाई सिंह, और ये हो जाएगी आपकी गंगूबाई काठियावाड़ी। तो मैं करवा रहा हूं, केवल आप लगे रहिएगा। हाँ जी आइए, हाँ जी, तो ये कौन सा हो जाएगा? गंगूबाई काठियावाड़ी हो जाएगी, 68वां फिल्म फेयर जो है पुरस्कार। और इसका होस्ट जो था वो था सलमान भाई, यानी कि जो है परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है इसके होस्ट कौन थे, तो होस्ट है सलमान खान, सलमान खान थे। एक तो सलमान खान के साथ जो है आयुष्मान खुराना, एक कौन थे? आयुष्मान खुराना। तो एक तो सलमान खान थे, आयुष्मान खुराना थे, और इसके अलावा जो है मनीष पॉल का नाम आपने सुना होगा, एंकर है मनीष पॉल, इन्होंने जो है इसको होस्ट किया था। और सर्वश्रेष्ठ फिल्म की बात की जाए, सर्वश्रेष्ठ पिक्चर की बात की जाए तो वो हो जाएगी आपकी गंगूबाई काठियावाड़ी वाली हो जाएगी, ठीक है। गंगूबाई काठियावाड़ी। एक्टर कौन हो जाएगी? तो एक्टर हो जाएगी आपकी जो है आलिया भट्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस राज्य सरकार ने सड़क हादसे में घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाने वाले को 10,000 रुपए देने की घोषणा की है? ऐसी घोषणा राजस्थान ने भी की थी। ओके सर, आपने अभी तो क्लास ली थी ना? हाँ जी अभी ली थी, वो जीके की थी। देखो सुनो, अभी बहुत सारी चीजें जो है मैं लेके आने वाला हूं आपके लिए, आप चिंता मत करिएगा, थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिएगा। ओके हाँ जी, तो यहां पर देखिएगा कि किस राज्य सरकार ने सड़क हादसे में घायल व्यक्तियों को अस्पताल पहुंचाने वाले को 10,000 रुपए देने की घोषणा करी थी। ऐसी एक घोषणा जो है वो राजस्थान ने भी करी थी। ऐसी एक घोषणा जो है वो किसके द्वारा की गई थी? राजस्थान में। लेकिन राजस्थान में जो है की गई थी उसके तहत जो है 5,000 रुपए दी जाएगी, है ना। परिवार और स्वास्थ्य मंत्रालय यानी कि जो है ये जो है अस्पताल से स्वास्थ्य से जुड़े हुए लोगों जो पहुंचाएगा उसको मिलेगा, चाहे वो कौन से भी राज्य का हो, चाहे बाहरी हो, चाहे कोई भी हो, उसको पहुंचाने पे 5,000। लेकिन बिहार सरकार ने जो है इसके लिए कितना किया? 10,000 किया है। सीधा सीधा एग्जाम में, परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस राज्य सरकार ने सड़क हादसे में घायल व्यक्तियों को अस्पताल पहुंचाने वाले को 10,000 रुपए की घोषणा करी है, और ये कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल जो है ये हो जाएगा आपका बिहार सरकार, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो अगला प्रश्न हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष। देखो अभी तक अपन जो है पढ़ रहे हैं current affairs मई का, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय जो नृत्य दिवस है वो मनाया जाता है 29 अप्रैल को। याद रखिएगा कब मनाया जाता है? 29 अप्रैल को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यानी कि दिवस को लेकर के अगर कोई प्रश्न है वो भी यहां पर नहीं छोड़ा जा रहा है। ओके, सूर्यकांत सर का लाडला, राम राम सर, राम राम।
राम राम भैया, राम राम, ठीक है, ओके। लाडले हैं भैया, शेयर नहीं कर रहे हो, शेयर कर दो यार एक बार धमाकेदार। आज है ना संख्या 100 तक कर दो, मजेदार current affairs पढ़ेंगे, आपको मजा आएगा। साथ में जो है मजेदार तरीके से current affairs पढ़ेंगे। एक बार फटाफट से जो है क्लास को शेयर कर दीजिएगा। शेयर नहीं करेंगे मजा नहीं आएगा, तो शेयर करेंगे तभी मजा आएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, अगला बहुत प्यारा प्रश्न है। देखिए, नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी के तहत, नेशनल मेडिकल डिवाइस जो है पॉलिसी है, और इस पॉलिसी के तहत कितने मेडिकल डिवाइस पार्क की जो है क्या की जाएगी, स्थापना की जाएगी। कितने मेडिकल पार्क की जो है क्या की जाएगी, स्थापना की जाएगी। 1206 करोड़ की लागत से यह पार्क की स्थापना की जाएगी। कितने? 1206 करोड़ की लागत से। याद रखिएगा, प्रश्न पूछा जा सकता है कि कितने राज्यों में, कौन से राज्यों में जो है यहां पर जो है स्थापना की जाएगी और कौन से राज्यों में स्थापना नहीं की जाएगी, तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है। समझिएगा, नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी के तहत कितने मेडिकल डिवाइस पार्क की जो है क्या की जाएगी, स्थापना की जाएगी। तो कितने मेडिकल डिवाइस पार्क की स्थापना की जाएगी, याद रखिएगा 4। या ये बिल्कुल आंसर आ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल बहुत सारे विद्यार्थियों का सही आंसर आ रहा है। तो कितने की जाएगी, 4। और 4 जो है वो कहां कहां की जाएगी, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अब 4 में से एक तो हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, देखिएगा यूपी हो जाएगा, एमपी हो जाएगा और एचपी हो जाएगा, याद रखने के लिए। और एक याद रखेगा तमिलनाडु, ठीक है। तो ये शॉर्ट में ऐसे याद रखेगा, एक हो जाएगा यूपी, एक हो जाएगा एमपी और एक हो जाएगा एचपी। तो यूपी, एमपी और एचपी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, तमिलनाडु हो जाएगा। कितने हो जाएंगे, 4। तो यहां पर क्या आंसर हो जाएगा, 4। तो यहां पर जो है इनके तहत जो है कुल 26 परियोजना को जो है क्या दी गई है, साथ में जो है इनके तहत जो है कुल कितनी परियोजना को मंजूरी दी गई है, तो 26 परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। साथ में 26 परियोजनाओं को जो है वो क्या दी गई है, मंजूरी दी गई है। तो ये बात हो जाएगी। चलिए ओके, तो 26 परियोजना को जो है क्या दी गई है, मंजूरी दी गई है। क्लियर है। चलिए फिर से देखेगा अगला, तो ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 4, ठीक है। कौन सा हो जाएगा, 4 हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत। अगला देखिएगा, पीएम मोदी ने देश में रेडियो कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए कितने एफएम ट्रांसमीटरों का उद्घाटन किया है? कितने एफएम ट्रांसमीटरों का उद्घाटन किया है? यानी कि जो है रेडियो कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए, रेडियो को बढ़ावा देने के लिए हाईकोर्ट में जो वैकेंसी आएगी उसमें बीए प्लस पीजीडीसीए एलिजिबल, अभी सर ने बता दिया था, आप सर एक बार देख लीजिएगा, सर ने पूरी इसकी जानकारी दे दी है, क्योंकि इस भर्ती के बारे में मैंने पढ़ा नहीं अभी तक, क्या है क्या नहीं है दलपत भाई, लेकिन सर ने जो है इसकी पूरी इंफॉर्मेशन दे दी और नहीं देंगे अभी सर आएंगे खुद 8:15 पे, तो अपन उसमें भी आप बात कर लीजिएगा। 8:15 पे सर खुद आने वाले हैं, तो उसमें भी जो है आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। पीएम मोदी ने देश में रेडियो कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए कितने एफएम ट्रांसमीटरों का उद्घाटन किया है? ठीक है, तो रेडियो कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए कितने जो है रेडियो एफएम ट्रांसमीटरों का जो है क्या किया है, उद्घाटन किया है, ठीक है। और ये 18 राज्यों और 2 केंद्रशासित प्रदेशों में जो है इसका उद्घाटन किया है। 18 राज्यों और 2 केंद्रशासित प्रदेशों के जो है 84 जिलों में। तो ये बात समझ लीजिएगा, 18 राज्यों प्लस 2 केंद्र शासित प्रदेश, प्लस 2 है कौन सा हो जाएगा? केंद्र शासित प्रदेश। तो 18 राज्यों और 2 केंद्र शासित प्रदेशों में जो है इसको शुरू किया गया है। और ये संख्या कितनी थी? तो ये संख्या की बात अगर मैं बता दूं तो ये संख्या थी 91 FM ट्रांसमीटरों का जो है क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है। टोटल 100 का उद्घाटन करेंगे, लेकिन अभी इस समय जो है कितने का किया गया था? 91 का जो है क्या किया गया, उद्घाटन किया गया है। आ गई मैं, चलिए जो आ गए उनका सभी का स्वागत है। अगला देखिएगा, अगला क्या हो जाएगा? आज संख्या ना 100 110 तक पार करा के ले जाओ। हाँ, 84 जिले, यहां से आपका एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। मैंने नोटिस कर लिया और मैंने पढ़ लिया इसके बारे में, तो आपको जो है इससे बाहर कुछ नहीं पढ़ना है, तो आपको भी इसके बाहर कुछ नहीं पढ़ना, और यही है, बस इतना ही जो आप कवर कर लेंगे बहुत हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 12,000 रन बनाने वाले दूसरे सबसे तेज एशियाई बल्लेबाज कौन बने? दूसरे सबसे तेज एशियाई बल्लेबाज कौन बने जिसने अंतर्राष्ट्रीय, इसने 277 पारियों में जो है यह मैच बना दिए थे, 277 पारियों में। लेकिन जो है इनका जो है मैच जो होता था वो छोटे छोटे देशों के साथ में होता था, इसलिए जो अपन क्या बोलेंगे, बाबर आजम। अब ये मई महीने का पढ़ रहे हैं ना, इसलिए जो है मई महीने की बात करेंगे। क्लियर। अगला देखिएगा, हाँ जी, संकटग्रस्त सूडान से भारतीयों को निकालने के लिए सरकार ने कौन सा अभियान चलाया था? बहुत प्यारा प्रश्न है, संभावना है कि परीक्षा में प्रश्न भी आ जाए। देखो ये चलाया था 24 अप्रैल को, ये कब चलाया था? 24 अप्रैल को चलाया था। ये चलाया था 24 अप्रैल को 2023 को। क्लियर है। तो पहली बात तो ये याद रखिएगा कि 24 अप्रैल 2023 को जो है इसको चलाया गया था। ठीक है, हाँ जी, नहीं अभी तो बाबर आजम आ जाएगा एक बार, तो इसका क्या नाम आएगा? बाबर आजम आएगा। ठीक है, ओके, हाँ जी। ये अभी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, उसके हिसाब से बात कर रहा हूं, अपने मई महीने के हिसाब से। बाबर आजम अभी आप देखा जाए तो चेंज हो गए हैं, ठीक है, तो अभी चेंज हो गए, तो उसके हिसाब से मैंने बताया, ठीक है। चलिए दूसरा देखिए, 24 अप्रैल को, 24 अप्रैल 2023 को यह शुरू किया गया था और इसका नाम जो है वो ऑपरेशन कावेरी। इसका नाम क्या रखा था? ऑपरेशन जो है वो क्या रखा था? कावेरी। तो ऑपरेशन कावेरी के नाम पर इसका नाम रखा था, ऑपरेशन कावेरी। तो ऑपरेशन कावेरी के नाम पर इसका नाम रखा था, ठीक है, ओके। दूसरा क्या हो जाएगा? और ये जो है सूडान से, दक्षिणी सूडान से जो लोग फंस गए थे दक्षिणी सूडान में, तो दक्षिणी सूडान में जो फंस गए थे उनको बाहर निकालने के लिए जो है इस युद्ध इसका जो है क्या किया था, उद्घाटन किया था। अगर आप जो है क्लास को शेयर नहीं करेंगे तो सुनिएगा मेरी बात, आगे मई के बाद जो है मैं इसको नहीं करवा पाऊंगा, क्योंकि आप आगे आगे विद्यार्थियों का सहयोग ही नहीं है। तो यदि विद्यार्थी अपने हिसाब से सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुझे लगता है कि ये आज मई का करेंगे, उसके बाद जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का नहीं कर पाएंगे। और जो है ये क्वेश्चन जो है ये आपके परीक्षा में मिलेंगे, मैं आपको PDF send कर दूंगा, आप एक बार देखिएगा इसको। यदि आप शेयर नहीं करोगे, सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर मजा नहीं आएगा, आगे इस क्लास को कंटिन्यू मैं नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि ये आपके ऊपर डिपेंड है। current affairs मैं मानता हूं टफेस्ट है, लेकिन सपोर्ट तो आपको करना पड़ेगा, ये बात आप मान के चलिए। और अगर आप में से विद्यार्थियों में सपोर्ट नहीं करते हैं तो फिर नहीं हो पाएगा, क्योंकि current affairs जो है ना, अब ये कंप्यूटर होता ना तो आपको बहुत अच्छा लगता, क्योंकि आपने पढ़ा है, जीके होता तो भी आपको अच्छा लगता, लेकिन नहीं है ऐसा, तो याद रखिएगा। क्लियर है? चलिए, तो कौन सा हो जाएगा? ऑपरेशन कावेरी हो जाएगा। फिर से देखिएगा, कावेरी नदी के नाम पर रखा गया। अगला देखिएगा, सीधे सीधे प्रश्न आएंगे, देख लीजिएगा आप सीधा सीधा। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा, बिल्कुल शेयर करके आ जाओ, बिल्कुल शेयर करके आ जाओ, सभी सभी शेयर करके आ जाओ। हाल ही में कौन सा बैंक डॉलर ब्रांड के जरिए, डॉलर बांड के जरिए 50 करोड़ डॉलर जो है वो क्या किए हैं, जुटा है। फटाफट से बताइएगा। हाल ही में जो है सबसे बड़े बैंक की बात करें, देखो किस किस बैंक जो है, बैंक ने जो है बैंक डॉलर बांड के जरिए 50 करोड़ जो है डॉलर जो है क्या करे हैं, जुटाए हैं। चलिए ओके ओके ठीक है। इश्यू के जरिए, एक संस्था है इश्यू, इश्यू के जरिए जो है, इसने जो है कितने कितने डॉलर जो है जुटा है, तो इसने जो है एसबीआई ने जो है 50 जो है करोड़ जो है डॉलर, याद रखिएगा डॉलर, पैसे नहीं डॉलर, बाकी इसमें 80 का गुणा कर दीजिएगा आपको पता चल जाएगा। अगला देखिएगा, वी किस सरकारी निकाय ने सीएसआर, किस सरकारी निकाय ने सीएसआर, जो आपके काम के है ना प्रश्न उसी लेवल के लेके आ रहे हैं, बाकी आप ये सोच लीजिएगा जो आपको अच्छा लगता है वो बोर्ड को अच्छा नहीं लगता, जो बोर्ड को अच्छा लगता है वो आपको अच्छा नहीं लगता। सुनिएगा, दूसरा देखिएगा, यदि आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर क्या करेंगे। कि सरकारी निकाय ने सीएसआर कार्य के लिए ग्लोबल गोल्ड अवार्ड जीता है? किस सरकारी निकाय ने सीएसआर कार्य के लिए जो है ग्लोबल गोल्ड अवार्ड जीता है? सीएसआर कार्य के लिए जो है ग्लोबल गोल्ड जो है जीता है, किसने जीता है फटाफट से बताइएगा, कौन सा सरकारी निकाय हो जाएगा। हाँ जी हाँ जी हाँ जी ठीक है ओके सर, डेट या मंथ तो नहीं दे रखा है। आज सब में कटारिया गर्ल जो है डेट और मंथ नहीं पूछी जाती है, जहां जहां पे पूछी जाती है ना वहां वहां पे मैं मेंशन करता हुआ चलूंगा। Power Grid and Corporation of India Limited, ठीक है, अपन तो पढ़ रहे हैं ना, अपने को तो थोड़ा आइडिया लगेगा, बाकी जो है ना वो आपको पता चल जाएगा। देखो कैसे है, देखो सुनिएगा। हाँ जी, हाल ही में फार्मा मशीनरी प्रौद्योगिकी पर शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? हाल ही में फार्मा मशीनरी प्रौद्योगिकी पर शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? और इसका आयोजन जो है वो दिल्ली में किया गया था, भारतीय उद्योग परिसंघ और जो है ट्रैक्टर एंड जो है मैकेनाइजेशन एसोसिएशन द्वारा। तो ट्रैक्टर मैकेनाइजेशन एसोसिएशन और जो है सीआईआई, तो एक तो क्या हो जाएगा सीआईआई, ठीक है, प्लस जो है एमटीए, प्लस जो है सॉरी टीएमए, तो दोनों के द्वारा जो है किया गया था टीएमए, ठीक है, इन दोनों के द्वारा जो है इसका आयोजन जो है वो कहां पर किया गया था? तो नई दिल्ली में किया गया था। जहां पर डेट की जरूरत होगी वहां पर जो है डेट मैं बता दूंगा, ठीक है, जैसे मैं अभी बता दूंगा। हाँ जी ओके, तो जैसे इसमें ईयर और मंथ, अब देखो अब ईयर और मंथ देना है तो मैं बता दूंगा। अगला देखिएगा, अखिल भारतीय साहित्यिक सम्मान किसे दिया गया? अखिल भारतीय साहित्यिक सम्मान जो है वो किसे दिया गया? ठीक है, अखिल भारतीय साहित्यिक सम्मान जो है वो किसे दिया गया? एक बार फटाफट से कमेंट करके बताइएगा, अखिल भारतीय साहित्यिक सम्मान जो है वो किसे दिया गया? ठीक है ओके, हाँ ओके, हाँ जी ओके ठीक है, किसे दिया गया ये? हाँ जी, ये जयपुर के थे। अखिल भारतीय विशिष्ट साहित्य सम्मान जो है किसे दिया गया? तो ये जयपुर के थे। अब देखो प्रश्न यही बनेगा कि ये जयपुर के थे और कब दिया गया वगैरह नहीं पूछा जाता, किसे दिया गया? तो नंद भारद्वाज को। किसको दिए गए? नंद भारद्वाज। जहां पर जरूरत होगी वो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है, हाँ जी, जहां पर जरूरत होगी वो मैं आपको निकाल के दे दूंगा। फिर अगला देखिएगा, हाल ही में स्वायत्त शासन विभाग द्वारा कितनी नई नगर पालिकाओं के गठन की जो है क्या दी गई है, मंजूरी दी गई है। चलो ठीक है, हाँ जी ओके, ये मंजूरी जो है 2023-24 के बजट में दी गई थी। ये मंजूरी जो है वो 2023-24 के बजट में दी थी। 2023-24 के जो है किसमें दी थी? बजट में दी थी। ये मंजूरी जो है वो 2023-24 के बजट में दी गई है। पहली बात तो हमेशा इसको याद रखेगा, मंजूरी जो है वो 2023-24 के बजट में दी गई। ठीक है, थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा तो रिवीजन होगा, नहीं पढ़ा होगा तो याद रखना है साथ साथ में। ठीक है, और स्वायत्त शासन विभाग द्वारा जो है कितनी नगर पालिकाओं का जो है क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा, इसकी जो है मंजूरी मिल चुकी है। ठीक है, डेट सब में मेंशन नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं है कि सब में मेंशन करे, ऐसा कोई पॉसिबल नहीं है क्योंकि ऐसा नहीं पूछा जाता। ठीक है, नगर पालिका अधिनियम जो 2009 के तहत जो है इसकी क्या करी है, घोषणा करी है। नगर पालिका अधिनियम 2009 के तहत जो है इसकी क्या करी है, घोषणा करी है। फटाफट से बताइएगा कितनी हो जाएगी। हाँ जी, ओके, कितनी हो जाएगी जल्दी से बताइएगा। हाँ जी, ओके, हाँ जी, कितनी नगर पालिका हो जाएगी? नगर पालिकाओं की घोषणा करी है, नई नगर पालिकाओं की। ठीक है, ये मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये राजस्थान की नगर पालिकाओं की बात करी है, राजस्थान की नगर पालिका। ठीक है, तो ये राजस्थान की बात कर रहे भैया, किसकी बात कर रहे? राजस्थान की। ये बात कर रहे हैं राजस्थान की। क्वेश्चन जो है वो राजस्थान की बात करें तो कितनी नगर पालिकाओं का गठन किया जाएगा? 10। कितनी नगर पालिकाओं का गठन किया जाएगा? ठीक है, हाँ जी, तो कितनी नगर पालिकाओं का गठन किया जाएगा? तो 10। ठीक है, अगला देखिएगा नेक्स्ट। देहरादून में आयोजित राष्ट्रीय कराटे प्रतियोगिता में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? देहरादून में आयोजित राष्ट्रीय जो है कराटे प्रतियोगिता में किस खिलाड़ी ने जो है क्या जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। स्वर्ण जो है यहाँ पर जो है याद रखिए। चलिए ओके, तो कितना कौन सा जो है कराटे प्रतियोगिता में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? अब बात समझिएगा, यहाँ पर एक बात समझ लीजिएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक मणिपाल यूनिवर्सिटी है, जयपुर में एक यूनिवर्सिटी का नाम हो जाएगा मणिपाल यूनिवर्सिटी। ठीक है, मणिपाल यूनिवर्सिटी जो है वो जो है जयपुर में है, और जो है इसके खिलाड़ी इसके जो इससे संबंधित जो व्यक्ति है जिसका नाम क्या हो जाएगा? ऋषभ मिश्रा। ऋषभ मिश्रा जो है, ऋषभ मिश्रा ने देहरादून में आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता में जो है कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। तो देहरादून में आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता में जो है कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। और ऋषभ मिश्रा जो है वो कराटे से संबंधित है। किससे संबंधित है? कराटे से जो है इसका क्या हो जाएगा? संबंध हो जाएगा। तो ऋषभ मिश्रा का संबंध जो है वो किससे हो जाएगा? कराटे से हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? आ रही है। ठीक है, ऋषभ मिश्रा का संबंध जो है वो किससे हो जाएगा? कराटे से हो जाएगा। फिर देखिएगा अगला, हाल ही में किस राज्य में किसान संपर्क अभियान कार्यक्रम जो है शुरू किया है? किस राज्य में जो है किसान संपर्क अभियान, देखो यहां पर जो है किसान संपर्क अभियान भी शुरू किया, और पता आपको पंचायती राज का सफल ऑडिट भी किया गया। सभी पंचायतों का सफल ऑडिट ये भी यहीं पर किया गया। सभी पंचायतों का सफल ऑडिट, सभी पंचायतों का सफल ऑडिट भी किया गया। सफल जो है क्या किया गया, ऑडिट भी किया गया, वो इसी के तहत किया गया। और ये राज्य था कौन सा, जम्मू कश्मीर। ये जम्मू कश्मीर राज्य नहीं है, ये केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। तो यहां पर जो है इसको याद रखिएगा, ये केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा। क्या होगा, ये केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। तो ये जम्मू कश्मीर राज्य नहीं होगा, ये केंद्र शासित प्रदेश के रूप में जो है कार्य किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बात करेंगे जो बहुत प्यारा और बहुत अच्छा है। हाल ही में भारत में कहा G20 park जो है विकसित करने का प्रस्ताव रखा गया कि G20 park जो है वो कहां पर विकसित किया जाएगा, ठीक है। तो भारत में देखो लगभग लगभग बैठकें जो है G20 की जो है कहां पर आयोजित हुई थी, तो देखिए G20 की लगभग बैठकें जो है, G20 की लगभग बैठकें जो है वो दिल्ली में आयोजित हुई थी। कहां पर आयोजित हुई थी, दिल्ली में आयोजित हुई थी। तो दिल्ली में जो आयोजित हुई थी तो यहां पर ही जो है G20 park जो है बनाने की जो है क्या करी थी, घोषणा करी थी। तो G20 park जो है वो नई दिल्ली में बनाया जाएगा। G20 park बनाने की जो है क्या करी थी, घोषणा करी थी। अगले क्वेश्चन की ओर देखिएगा, किसे अजरबैजान ग्रेड फिक्स 2023 का खिताब जो है जीता था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऐसे प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अजरबैजान हो गया, मियामी ओपन हो गया, फ्रेंच ओपन हो गया, देखो कितने सारे ओपन है। अजरबैजान हो गया, मियामी ओपन हो गया, ये सब हुए हैं। मियामी ओपन हो गया, फ्रेंच ओपन हो गया, कितने याद करोगे आप, देखते हैं अपन। देखिए फ्रेंच ओपन हो गया, इसके बाद बात की जाए ऑस्ट्रेलिया ओपन हो गया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ओपन हो गया, ऑस्ट्रेलिया ओपन, कितने पढ़ोगे। इसलिए कह रहा हूं कि इन क्वेश्चनों को गंभीरता से लेकर के इसको कर लीजिए कवर, अच्छे से इसको कवर कर लीजिए वरना रह जाओगे, ठीक है। गंभीरता से करके जो है इसको कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। यही प्रश्न पूछे जाएंगे क्योंकि आपके पास पेपर बनाने का दायरा बहुत है। आपका ऐसा नहीं है कि हर शिफ्ट में चलने वाला पेपर है, एक पेपर है, एक पेपर तो एक प्रश्न आएगा। तो किसे जो है अजरबैजान ग्रेड फिक्स 2023 किसने जीती, यानी कि किसने जो है जीती है इसको जीतने वाला कौन था, देखो इसको जीतने वाला था रेड बुल के जो सर्जिया पेरोज है, उन्होंने जो है इसको जीता था 2023 में। तो इसको किसने जीता था, सर्जिया पेरोज ने जीता था। किसने जीता था, सर्जिया पेरोज ने, ठीक है, ओके। बांकू में इसका आयोजन हुआ था, इसका आयोजन जो कहां हुआ था, बांकू में हुआ था, ठीक है। उन्होंने यह पुरस्कार जीता था, ठीक है। चलो अब अगला क्वेश्चन देखिएगा, आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार किस राज्य ने लगातार तीसरे वर्ष उच्चतम बाजार उधारी वाले राज्यों की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है? उच्चतम बाजार उधारी वाले, याद रखिएगा, हाँ जी, उच्चतम बाजार उधारी वाले राज्यों में शीर्ष स्थान हासिल किया, सबसे ऊपर है। उच्चतम बाजार उधारी वाले जो है मामलों में सबसे ऊपर है, ओके, हाँ जी। तो ये कौन सा हो जाएगा, आरबीआई के अनुसार, आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार जो है कौन सा हो जाएगा, तो आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार जो है तमिलनाडु राज्य हो जाएगा, जिसने बाजार उधारी में जो है सर्वश्रेष्ठ उच्चतम शीर्ष स्थान पर रहा है। कौन सी उधारी में, बाजार उधारी में। तो बाजार उधारी में जो है ये आरबीआई के अनुसार, आरबीआई के अनुसार अगर इतना भी कर लिया ना, इतना कर लो आप, इतना भी कर लिया ना, आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, इससे आपका काम हो जाएगा 100%, 100% जो है आप सिलेक्शन हो जाओगे इससे, ठीक है। कौन सा हो जाएगा, तमिलनाडु।
अब इससे ज्यादा विश्वास मैं दिला नहीं सकता, बाकी फिर आपकी मर्जी, आप कहाँ पे भटको कहाँ से करो वो आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए, परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष और परमाणु ऊर्जा विभाग के सचिव के रूप में जो है किसे चुना गया? परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष और सचिव के रूप में जो है किसे चुना गया? तो इसमें मैं ऐसे प्रश्नों में मैं टाइम खराब नहीं करूंगा। अजीत कुमार मोहंती, कौन हो जाएगा? अजीत कुमार मोहंती हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? अजीत कुमार मोहंती। प्रश्न समझिए और आंसर करिए, प्रश्न समझिए और आंसर करिए, ऑटोमेटिकली परीक्षा में आपको प्रश्न मिल जाएंगे। ये देख लीजिएगा, 10 प्रश्न अपन करेंगे, परीक्षा में आपको 9 प्रश्न मिल जाएंगे, आप चिंता मत करिएगा, है ना। और 9 प्रश्न जो है मैं आपको बोर्ड पे दिखाऊंगा, यह बात आप देख लीजिएगा, ठीक है। और जो मैं बोलता हूं वो मैं करके दिखाता हूं, ठीक है। तो ये 9 प्रश्न जो है मैं आपको बोर्ड में से दिखाऊंगा, फिर आप ये मत कहिएगा सर हमने जो है पढ़ा नहीं या फिर हमें जो है अच्छा नहीं लगा, फिर आप रह जाओगे, याद रखिएगा, है ना। रजनीश कर्नाटक को किस बैंक का प्रबंधन या निदेशक जो है नियुक्त किया था? रजनीश कर्नाटक को किस बैंक का प्रबंधन या निर्देशक जो है क्या किया था, नियुक्त किया था? तो रजनीश कर्नाटक को जो है किस बैंक का प्रबंधन या निदेशक नियुक्त किया है? अब देखो ऐसे प्रश्न जो है मैं सीधा जो है आपसे बताऊंगा, बैंक ऑफ इंडिया का, किसका, कौन सी बैंक हो जाएगी वो? बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो रजनीश कर्नाटक का संबंध जो है वो बैंक ऑफ इंडिया के है, जिसको जो है प्रबंधक यानी कि जो है एमडी जो है बनाया था, एमडी कह दो, ठीक है, जिसको जो है मैनेजिंग डायरेक्टर जो है बनाया था, किसका, किसको बनाया था? रजनीश कर्नाटक। तो रजनीश कर्नाटक को पीडीएफ मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Pathshala Classes Jaipur पर। अगला देखिएगा क्वेश्चन, किस कंपनी ने भारत में स्टॉक एक्सचेंजों को स्टेट एक्सचेंजों पर छठी सबसे मूल्यवान कंपनी बनने के लिए IT प्रमुख इंफोसिस को पीछे छोड़ दिया? तो जो IT की प्रमुख कंपनी है इंफोसिस, तो IT की प्रमुख कंपनी जो है इंफोसिस, इंफोसिस को पीछे छोड़ करके अब ये कंपनी जो है वो आगे आ गई है। तो इसने जो इस कंपनी ने जो है किसको पीछे छोड़ दिया? इंफोसिस को पीछे छोड़ के इसने जो है ये कंपनी जो है वो आगे आ गई है। तो वो कंपनी कौन सी हो जाएगी फटाफट से बताइएगा। हाँ जी, हाँ जी। और ये एक बात बता दूं, 5.11 लाख करोड़ रुपए के निवेश से जो है ये आगे आ गई है। 5.11 लाख करोड़ रुपए के निवेश से, 11 लाख करोड़ निवेश से जो है यह कंपनी जो है वो आगे की छठी सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई। और ये कंपनी हो जाएगी आपकी आईटीसी कंपनी। कौन सी कंपनी हो जाएगी? ये कंपनी हो जाएगी आपकी आईटीसी कंपनी हो जाएगी। तो यहां पर ये कौन सी कंपनी हो जाएगी जो इंफोसिस को पछाड़ करके आई है? इसने पहले जो है एचडीएफसी को पछाड़ा, एचडीएफसी को पछाड़ा, पहले जो है इसने एचडीएफसी को पछाड़ा था, और एचडीएफसी को पछाड़ने के बाद अब इसने इंफोसिस को पछाड़ा, और इसके ये अब जो है कौन सी हो जाएगी? तो आईसीटी कंपनी जो है ये छठवें स्थान पर आ गई। याद रखिएगा कौन से स्थान पर आ गई है, ये छठवें स्थान पर आ जाएगी टीसीएस। नहीं, अगर नहीं पता ना कुछ भी चीजें नहीं पता तो उसको यहाँ पे कंप्लीट करिएगा, नहीं पता तो कोई बात नहीं, कंप्लीट करिएगा, हो जाएगा आपका, लेकिन पता है तो इसको बहुत अच्छे से करिएगा। अगला देखिएगा नेक्स्ट, किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 में प्रस्तावित किया? किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 प्रस्तावित किया? इस देश ने यूएनओ को कहा, इस देश ने जो है किसको कहा? यूएनओ को कहा। इस देश ने जो है यूएनओ को कहा कि भैया जो है ये जो वर्ष है ये बाजरा वर्ष घोषित किया जाए। तो ये बाजरा वर्ष घोषित करने के लिए इस देश ने कहा, 72 देशों ने इस देश का समर्थन किया, 72 देशों ने जो है वो इस देश का क्या किया, समर्थन किया। 72 देशों ने इस देश का समर्थन किया, याद रखिएगा। 72 देशों ने इस देश का जो है क्या किया, समर्थन किया। एक बात नोट कर लीजिएगा। और ये काम कौन कर सकते हैं? भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। यानी कि ये काम जो है किसने किया था? भारत ने। तो भारत देखो बाजरा उत्पादन में भारत ही सर्वश्रेष्ठ है, तो यहां पर जो है कौन करेगा? भारत ने। और भारत के कहने पर 2023 का जो वर्ष है वो यहां पर वित्त वर्ष घोषित किया। भारत के कहने पर जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया भारत के कहने पर। तो अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष कौन सा हो जाएगा? तो 2023 हो जाएगा, याद रखिएगा। ये नया प्रश्न है जो परीक्षा में सीधा सीधा जो है परीक्षा में पूछा जा सकता है। क्लियर? चलिए ओके, अगला देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, साल 2023 का पराग्वे राष्ट्रपति जो है, पराग्वे का 2023 का पराग्वे राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता? पराग्वे का राष्ट्रपति चुनाव जो है वो किसने जीता? अब देखो ये सेंटियानो हो जाएंगे, इसमें कौन हो जाएंगे, कहां गए? सेंटियागो पेमा, इन्होंने यह पुरस्कार जीता था। सीधा प्रश्न आएगा पराग्वे का, हाँ जी, पराग्वे का राष्ट्रपति कौन है? तो सेंटियानो पेमा। तो देखो कैसे याद रखोगे, पराग्वे देश है, पराग्वे का राष्ट्रपति पेमा, ऐसे याद रखेगा। पी और पी याद रखना है, पी और पी परीक्षा में आ जाए ना तो सेंटियानो जो है सेंटियागो पेमा है, लेकिन आप पेमा को भी याद रखोगे तो भी चल जाएगा, सेंटियागो पेमा हो जाएगा। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? सेंटियागो पेमा। ठीक है, चलिए ओके, अगला देखिएगा, अगला देखिएगा, हाल ही में नासा स्पेस एजेंसी के वैज्ञानिकों ने चंद्रमा धूल से किसकी खोज की? चंद्रमा के धूल से जो है इन्होंने किसकी खोज की है? नासा ने जो है चंद्रमा के धूल से जो है किसकी खोज की है? ठीक है, ओके। इनका जो मिशन था आर्टेमिस मिशन, याद रखिएगा इनका मिशन कौन सा था? Artemis mission. एक मिशन था इनका आर्टेमिस मिशन। तो इस आर्टेमिस मिशन के तहत जो है, आर्टेमिस मिशन के तहत जो है इन्होंने अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा पर भेजने की जो है क्या कर ली, तैयारी कर ली। और इसके तहत जो है इसने जो है इसके तहत जो है किसकी खोज करी है, किसकी खोज जो है खोज की है, तो इन्होंने जो है किसकी खोज करी है, तो ऑक्सीजन। हाँ जी, किसकी खोज की बात की गई है, तो ऑक्सीजन। तो यहाँ पे जो है इसके द्वारा। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंपल है, विश्व प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? विश्व प्रेस दिवस, प्रेस यानी कि मीडिया, विश्व मीडिया दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ठीक है, ओके। इसकी जो है वो थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, थीम को लेकर के आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। इसकी थीम समझिएगा, थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, shaping a future of rights, याद रखिएगा। थीम लिख रहा हूं मैं यहां पर जो इंपॉर्टेंट है, थीम हमेशा पूछी जाती है। शेपिंग थीम हो जाएगी, थीम क्या हो जाएगी? Shaping a future of rights, बहुत बड़ी थीम है, shaping a future of rights, ठीक है। तो shaping a future of rights ये इसकी थीम है। हालांकि इसमें और भी शब्द जुड़े हुए, जैसे freedom of expression, freedom of expression, expression, ठीक है। फ्रीडम ऑफ जो है कौन सा हो जाएगा? एक्सप्रेशन हो जाएगा। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करें, for a driver, for a driver, for a driver, for a driver, और दूसरा आ जाएगा for other all human rights, for a driver, for other all human rights, ये इसकी थीम है। और ये प्रतिवर्ष जो है कब मनाया जाता है? तो ये प्रतिवर्ष जो है वो 3 तारीख को मनाया जाता है। हर साल ये 3 तारीख को मनाया जाता है। 3 मई को जो है प्रतिवर्ष हर साल जो है यह 3 मई को मनाया जाता है। तो प्रतिवर्ष जो है यह दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 3 मई को मनाया जाता है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिएगा, प्रतिवर्ष दिवस जो है वो 3 मई को मनाया जाता है। हर साल यह दिवस जो है वो 3 मई को मनाया जाता है। ठीक है, ओके। अगला देखिएगा, लेनिज ने किस अभिनेत्री को भारत के लिए फर्स्ट ब्रांड फेस के रूप में जो है साइन किया? लेनिज। अब ये लेनिज जो कंपनी है, समझिएगा, लेनिज कंपनी की बात करें, लेनिज एक कंपनी है और ये जो कंपनी है, ये आपको पता है दक्षिण कोरिया की है। कौन सी कंपनी है ये? लेनिज जो कंपनी है ये कहाँ की है? दक्षिण कोरिया की है। और जो है ज्यादातर जो है इसमें कॉस्मेटिक सामान की बात की जाती है। कौन से सामान की? कॉस्मेटिक सामान की जो है इसमें बात की जाती है। अब इसने जो है अपना एक ब्रांड एम्बेसडर जो है चुना है, पहला ब्रांड एम्बेसडर, इसने जो है पहला ब्रांड एम्बेसडर जो है सुना है। ठीक है, सचिन भाटी जी, करंट सुबह सुबह पढ़ना पड़े तो था तभी शाम की क्लास में आंसर दे सकते हैं। ठीक है, हाँ जी, तो ओके, हाँ जी, ठीक है। तो लेनिज कंपनी है। अभी तो आपका टाइम जो है ना, ना तो सुबह ना शाम, समझिएगा मेरी बात को भाटी भाई, ना तो सुबह ना शाम। अभी एग्जाम जो है ना 21 तारीख को फिक्स है, तो कौन सी सुबह और कौन सी शाम, कौन सी दिन और कौन सी रात है ना, तो छोड़िए अभी तो, है ना। क्या आंसर हो जाएगा? आथिया शेट्टी, सुनील शेट्टी की बेटी हो जाएगी। आथिया शेट्टी सुनील शेट्टी की जो है क्या हो जाएगी? बेटी जो है यहाँ पर आ जाएगी। तो आथिया शेट्टी की बात करेंगे यहाँ पर, क्लियर है। कौन सी हो जाएगी? आथिया शेट्टी और सुनील शेट्टी की बेटी। ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला देखिएगा, इसके जस्ट बाद इकोनॉमिक सर्वे करवाने वाला हूँ राजस्थान का। इसके जस्ट बाद जो है एक ही घंटे में 12 घंटे, 6 घंटे, 8 घंटे जितने भी लगेंगे इकोनॉमिक सर्वे कराऊंगा। एक ही क्लास में राजस्थान का इकोनॉमिक सर्वे करवा दूंगा। International apparel and textile fair कहां शुरू हुआ था? International apparel and textile fair जो है वो कहां पर शुरू हुआ था? तो देखो इंटरनेशनल, ये 15वां संस्करण था, याद रखिएगा। ये जो है कौन सा संस्करण था? 15वां संस्करण था। ये इसका 15वां संस्करण था जो कहां पर हुआ था, याद रखिएगा। हाँ जी, ये इसका कौन सा संस्करण था? 15वां संस्करण था। और इसका आयोजन जो है वो कहां पर हुआ था? तो दुबई में हुआ था, याद रखिएगा। कहां पर हुआ था? दुबई में। और इसमें जो है 22 देशों ने जो है क्या लिया था? भाग लिया था। कितने देशों ने भाग लिया था? 22 देशों में। International apparel and textile fair जो है इसका आयोजन जो है कहां हुआ था? तो दुबई में हुआ था। ठीक है, मई का करंट अफेयर चल रहे हैं तो जो भी काम होगा वो मई में होगा। क्लियर। चलिए, जहां पर अप्रैल अप्रैल की बात आएगी वो भी मैं आपको बताता हुआ चलूंगा, तो ये बात आप समझ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विश्व अस्थमा दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? विश्व अस्थमा दिवस ये हमेशा मई के मई के पहले मंगलवार को मनाया जाता है। हमेशा जो है मई माह के पहले मंगलवार को, मई माह के प्रथम मंगलवार को, मई माह के जो है प्रथम मंगलवार को जो है यह मनाया जाता है। तो मई माह के जो है प्रथम मंगलवार को जो है यह मनाया जाता है, याद रखिएगा। और जो है विश्व अस्थमा दिवस की बात करें तो प्रथम मंगलवार को वैसे मनाया जाता है, लेकिन इस बार जो है वो 2 मई को जो है यह मनाया गया। कब मनाया गया? तो 2 मई को। अभी आ जाए परीक्षा में प्रश्न कि इस बार जो है विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया गया, तो 2 मई को। और वैसे ऑप्शन में जो है ये हो तो ये राइट करिएगा, वरना ये राइट है, ठीक है, क्योंकि अभी 2 मई को मनाया गया। क्लियर? चलिए ओके, हाँ जी, हाँ सर इंडिया की पॉलिटी की क्लास चाहिए, अभी कहाँ से दे दूँ भाई? सचिन भाई बताओ मुझे अभी कहाँ से दे दूँ? अभी इंडिया का कोई चैप्टर ही नहीं है, तो इंडिया की कोई बात ही नहीं है, तो फिर कहाँ से दे दूँ? हाँ एक और अगर आपको पढ़नी है तो मैंने पढ़ा रखी है पुराने बैचों में, वो आप उसको ले सकते हैं। बाकी तो अभी तो मैंने रिसेंटली तो कोई स्टार्ट नहीं किया है, ठीक है। किस रूसी लेखिका ने लिवजिंग बुक पुरस्कार 2023 जीता था? बहुत प्यारा प्रश्न है। किस रूसी जो है लेखिका ने लिवजिंग बुक पुरस्कार 2023 जीता है? ठीक है, चलिए, हाँ चलिए, कौन कौन से दिन कौन सा डे है वो एक साथ करवा दीजिएगा। यहीं पे धीरे धीरे आ रहा है, साथ साथ में अपन रोज ही कर रहे हैं। देखिए कौन सा हो जाएगा, क्या आंसर देंगे देखिए। हाँ जी देखो इसकी दो पुस्तक हम बहुत फेमस है, दो पुस्तक फेमस है। एक तो जो है कौन सी है, देखो ये पुरस्कार जीतने वाली पुस्तक कौन सी है? Girls without cloth, girls without clother, याद रखिएगा, गर्ल्स विदाउट क्लोथर, ये हो जाएगी इसकी, ठीक है। ये इसकी बुक है, ये इसकी क्या है, बुक है। और इस बुक ने जो है ये लिवजिंग बुक पुरस्कार जो है जीता था। तो इस बुक के माध्यम से जो है इसने लिवजिंग बुक पुरस्कार जीता है, ठीक है। इस बुक के माध्यम से जो है इन्होंने कौन सा पुरस्कार जीता, तो लिवजिंग बुक पुरस्कार जीता है, ठीक है। लेकिन इनकी एक और बुक है जो काफी फेमस है, याद रखें, इन मेमोरी ऑफ मेमोरी, दूसरी पुस्तक हो जाएगी इन मेमोरी और ऑफ मेमोरी। तो एक पुस्तक हो जाएगी इनकी इन मेमोरी ऑफ मेमोरी, है ना। तो इन, हाँ, गर्ल्स विदाउट क्लोथर, इसकी वजह से जो है इनको जो है पुरस्कार मिला है। और एक पुस्तक है इन मेमोरी ऑफ मेमोरी, ये पुस्तक जो है ये आपको पता है सोवियत संघ के विघटन के बारे में बताएगी कि सोवियत संघ का जो विघटन हुआ उसके विस्तार के बारे में बताएगी, सोवियत संघ कैसे जो है टूटा उसके बारे में बात की जाएगी। तो ये पुस्तक के लेखक कौन हो जाएगी, लेखिका कौन हो जाएगी, यानी कि जो वो रूसी महिला कौन हो जाएगी, तो वो रूसी महिला हो जाएगी मारिया स्टेपानोवा। कौन हो जाएगी? मारिया स्टेपानोवा। अभी तक आपने आंसर नहीं किया तो ये हो जाएगी मारिया स्टेपानोवा हो जाएगी। क्लियर? चलेगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा और इंपॉर्टेंट कर लो। अगला क्वेश्चन हो जाएगा और इंपॉर्टेंट करो, रट लो, और सभी विद्यार्थी इसका आंसर देंगे। जिसका भी आंसर गलत आया वो ईमानदारी से जाके 20 लोगों को क्लास शेयर करके आएगा, ईमानदारी से जाएगा और 20 लोगों को क्लास शेयर करके आएगा। बात समझ में आ गई? देखिएगा, सुनिएगा, है ना। अप्रैल 2023 में जीएसटी राजस्व संग्रहण कितना रहा, है ना। जिसको आंसर आता है वो आंसर करिए, जिसको नहीं आता है वो जाके क्लास को शेयर करके आइए। चलिए चलिए फटाफट से, मैं आंसर नहीं बताऊंगा इसका, इसका आंसर मुझे आपको ही बताना है, तो फटाफट से बताइएगा। हाँ जी कितना होगा ये? हाँ जी ओके कितना हो जाएगा? हाँ जी ओके, फटाफट से बताइएगा, जल्दी से जल्दी बताइएगा कितना हो जाएगा, जल्दी से जल्दी। चलो 1,83,000 बहुत सारों ने कहा है, सुजान भाई कह रहे 1,87,000, ठीक है देखते हैं कितना हो रहा है। चलो 1,87,000, ओके देखना है मुझे कितने को आता है, और जिसका गलत हो जाए ना ईमानदारी से जो है वो क्लास को शेयर कर दीजिएगा और कभी क्लास को मत छोड़िएगा। राजस्थान का करंट अफेयर इसके खत्म होते ही जो है राजस्थान का करंट अफेयर शुरू कर देंगे। इकोनॉमिक सर्वे, बजट फिर राजस्थान में ही जाएंगे, इस पे नहीं जाएंगे, फिर राजस्थान पे ही जाएंगे। ओके क्या हो जाएगा? हाँ जी हाँ जी, क्या हो जाएगा? ए बहुत सारे लोग ए दे रहे हैं, ए के पीछे मत भागिएगा वापस, याद रखिएगा अपनी मर्जी से करिएगा, ठीक है। चलिए ओके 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 देख लेते हैं। चलो सचिन भाटी, मनोज सैनी जी, कटारिया जी ए आंसर आया, श्रवण कुमार जी ए हाँ आया, पूनम विष्णु वर्मा जी ठीक है सही आंसर आया है। अच्छा ठीक है, सभी आंसर ए ही दे रहे हैं तो फिर अब मान के चले और क्या, 1.87 याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला देखिएगा, किस प्रसिद्ध इतिहासकार का 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया? किस प्रसिद्ध इतिहासकार का 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया? याद रखिएगा 29 अप्रैल 2023 को हुआ था। निधन कब हुआ था? ये हुआ था 29 अप्रैल, 29 अप्रैल 2023 को जो है क्या हुआ था, ये निधन हुआ था। याद रखिएगा कब हुआ था निधन, 29 अप्रैल 2023 को निधन हुआ था। इसका निधन हुआ ये ममता बनर्जी ने कंफर्म किया था। और ये निधन किसका हुआ था? गुहा का, याद रखिएगा। ओके, तो ये उम्र दराज थे, इतिहासकार थे रंजित गुहा। कौन हो जाएंगे? रंजित गुहा, जिनका निधन हुआ है वो प्रश्न पूछा जाता है। निधन वाला प्रश्न जो है आपके लिए क्या रहेगा, IMP रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व टूना दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? विश्व टूना दिवस, जो प्रश्न इंपॉर्टेंट है उसको मैं आराम से करवाऊंगा, जो प्रश्न इंपॉर्टेंट नहीं है उसको मैं जल्दी से ले लूंगा। विश्व टूना दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष जो है 2 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 मई को जो है विश्व टूना दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष। प्रतिवर्ष 2 मई को जो है विश्व टूना दिवस मनाया जाता है। फिर से देखिएगा अगला हो जाएगा कोयला खनिक दिवस 2023 जो है कब मनाया जाता है? कोयला खनिक दिवस 2023 का आयोजन जो है वो कब किया जाता है? फटाफट से आंसर कर दीजिएगा। हाँ जी, तो इसका आयोजन जो है वो 4 मई को होता है प्रतिवर्ष। प्रतिवर्ष जो है इसका आयोजन कब होता है? 4 मई को। जो इंपॉर्टेंट है उसको आराम से लेंगे, जो नहीं है उसको जल्दी जल्दी करेंगे। अगला देखिएगा फिर से, हाँ जी, किसे वोडाफोन के सीईओ के रूप में जो है नियुक्त किया गया? एक एक सिंपल सिंपल छोटा छोटा प्रश्न आ गया। वोडाफोन अब कंपनी धीरे धीरे जो है खत्म हो गई, ये समझ लो। वोडाफोन जो है धीरे धीरे जो है क्या हो गई, खत्म हो गई। तो एयरटेल ने जो है सब चीजों को जो है कवर कर लिया। तो किसे जो है वोडाफोन का जो है याद रखेगा सीईओ जो है किसे बनाया? तो वोडाफोन का सीईओ जो है क्रिस्पिन डेविस को बनाया। किसको बनाया? क्रिस्पिन डेविस को, ठीक है। चाहे किसी को भी बना दो, एयरटेल की टक्कर जो है वोडाफोन नहीं कर सकती है। क्लियर? एयरटेल को टक्कर वोडाफोन जो है वो नहीं दे सकती है। क्लियर? चाहे किसी को भी जो है क्या बना दे, सीईओ बना दे। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, कि सरकार ने धूल प्रदूषण को रोकने के लिए ग्रीष्मकालीन कार्य योजना शुरू की है? कि सरकार ने जो है धूल प्रदूषण को रोकने के लिए ग्रीष्मकालीन कार्य योजना शुरू की है, यानी कि एक योजना बनाई है जिसका नाम है ग्रीष्मकालीन कार्य योजना। ठीक है, चलिए ग्रीष्मकालीन कार्य योजना, ठीक है।
कार्य योजना, ठीक है, ये योजना बनाई गई है। ये जो है कौन सी सरकार ने बनाई है? तो दिल्ली सरकार ने। कौन सी सरकार ने बनाई है? दिल्ली सरकार द्वारा, केजरीवाल द्वारा बनाई गई, ठीक है, दिल्ली सरकार ने बनाई है। और ये दिल्ली सरकार, इसका आंसर आ जाएगा, क्या आ जाएगा आंसर? ए आ जाएगा, ठीक है। हाँ जी सर, आपको ठंड नहीं लग रही क्या? हमारा जो पैक है ना कमरा, वो बहुत ज्यादा पैक है, तो इसमें जो है ठंड का एहसास मुझे नहीं हो रहा है। जो पैक है वो बहुत ज्यादा पैक है, ठीक है, इसलिए जो है ठंड का एहसास नहीं हो रहा है। फिर अगला देखिएगा next question, made in India 75 years of the business and enterprises नामक पुस्तक की लेखक कौन है? नई पुस्तक जो है वो किसने लिखी है? फटाफट से बताइए, चलो देखते हैं कितनों को आता है। ये पुस्तक किसने लिखी है? मेड इन इंडिया, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अब इसमें क्या बताऊं मैं आपको, ये बताइए, कोई व्याख्या हो तो मैं बता दूं, लेकिन जो है पुस्तक का नाम लिखा है तो पुस्तक का नाम तो जो है आपको बताना पड़ेगा किसने लिखी है, ठीक है। देखिए मेड इन इंडिया जो है 75 years of business and enterprises नामक एक नई पुस्तक किसने लिखी है, ठीक है। तो ये नई पुस्तक जो है वो किसने लिखी, तो एक बार फटाफट से बताइएगा, कमेंट करके बताइए। देखो ये प्रश्न मैं मानता हूं कि आपको नहीं आता है, क्योंकि नहीं आता है इसलिए क्योंकि current affairs जो है वो सबके लिए नया होता है। अब सबके लिए नया होता है, लेकिन इसको सीखना तो पड़ेगा। हिमंता विश्वा शर्मा, नहीं, इन्होंने नहीं लिखी है, ये असम के सीएम है। ये कौन है? ये हो जाएंगे असम के सीएम, असम सीएम हो जाएंगे हिमंता विश्वा शर्मा, इन्होंने नहीं लिखी है, तो किसने लिखी है? ठीक है, नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी ऑप्शन में है क्या भाई? तब जब RJ 21 जब ऑप्शन में ही नहीं है नरेंद्र मोदी जी, तो नरेंद्र मोदी जी कैसे लिख सकते हैं इनको, है ना? ऐसा तो नहीं है कि हाथ डाल के ऑप्शन में लिख दी। किसने लिखी है? अमिकांत जो है अमिताभ कांत ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पुस्तक है। अब आपके जो है परीक्षा में प्रश्न, ओके, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ओके, चलिए ओके। अगला देखिएगा, अगला question, collective spirit concrete action नामक पुस्तक जो है लेखक कौन है? Collective spirit concrete action, यानी कि collective spirit concrete action, concrete action नामक पुस्तक जो है उसके लेखक कौन हो जाएंगे? चलिए दो बार दो पुस्तकें आ गई है, कलेक्टिव स्पिरिट कंक्रीट एक्शन नामक पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? चलिए तो किसने हो जाएंगे? देखिए, हाँ जी, देखो इसको ऐसे, इस पुस्तक को ऐसे याद रखना है, कैसे याद रखना है कि कंक्रीट, अगर मान लीजिए कोई एक एक कंक्रीट मारता है, हमेशा याद रखेगा, कोई एक एक कंक्रीट मारता है आपको ऐसे याद रखने का, तो हम जो है उससे क्या बना देंगे? शिखर बना देंगे। हम जो है उससे क्या बना देंगे? शिखर बना देंगे। कोई एक एक कंक्रीट, एक एक भी कंक्रीट मारेगा तो हम उससे जो है शिखर बना लेंगे। तो याद रखेगा ये कौन हो जाए? शशि शेखर वेम्पति हो जाएगा, याद रह जाएगा। कोई भी हमें कंक्रीट मारेगा हम उससे जो है शिखर बना देंगे, इमारत बना देंगे, ऐसे याद रहना है, बस याद रह जाएगा, सिंपल अगला हो जाएगा, ठीक है। कहाँ चला गया ये रहे। अगले देखिएगा, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने हाल ही में किस देश में मराठा योद्धा राजा छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का जो है क्या किया था? अनावरण किया है। छत्रपति महाराज की प्रतिमा का जो है क्या किया? अनावरण किया है, ठीक है। और देखिए ये जो है अनावरण कब किया गया? मई 2023, ठीक है। अनावरण जो है कब किया गया? मई 2023, ठीक, मई 2023। अब बात समझिएगा कौन सा देश हो जाएगा, ईरान, मालदीव, भूटान या कौन सा हो जाएगा? चलिए फटाफट से आंसर कर दीजिएगा, क्या आंसर करोगे आप? हाँ जी, फटाफट से आंसर कर दीजिएगा, क्या आंसर करोगे आप? इस तरीके से जो है याद रखने की प्रोसीजर अपन कोशिश करेंगे ऐसे नामों को याद रख ले, ठीक है। देवेंद्र फडणवीस जो उप मुख्यमंत्री है, जो उप मुख्यमंत्री है देवेंद्र फडणवीस, ठीक है। और इन्होंने जो है कहां पर जो है शिवाजी की मूर्ति का उद्घाटन किया था? तो शिवाजी की मूर्ति का उद्घाटन जो है इन्होंने मॉरिशस में किया था। कहां पर किया था भैया? मॉरिशस में किया था। नहीं, मालदीव नहीं आएगा, मॉरिशस। कहां पर किया था इन्होंने? मॉरिशस में जो है मराठा योद्धा छत्रपति शिवाजी की मूर्ति बनाई थी। क्या आंसर हो जाएगा? तो डी हो जाएगा। देखो प्रश्न को याद करने की जिम्मेदारी कौन सी कैसी हो जाएगी? तो शिवाजी महाराज की मूर्ति जो है वो कहां पर बनाई गई थी? मॉरिशस में, याद रह जाएगा। हाँ जी, ओके ओके। देखो इतना Bilal Khan sir non tech part 30% आएगा या 40%? नॉन टेक पार्ट जो है 40% आएगा टोटल, जीके वीके सबको मिला के, करंट सबको मिला करके, है ना। 30 भी आ सकता है, 40 भी, बोर्ड पे ऊपर डिपेंड करता है कितना आएगा। अपन अपनी तैयारी जो है 100% रखेंगे। अगला देखिए, हाल ही में माणा को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया, यह किस राज्य में? माणा को तिब्बत की ओर से आने वाला जो है पहला भारतीय गांव घोषित किया, तिब्बत की सीमा पर। यह गांव जो है वो तिब्बत सीमा पर है। ये कहां पर है? तिब्बत सीमा पर है। तो याद रखिएगा ये पहला भारतीय गांव जो है इसको घोषित किया। ये पहला भारतीय गांव बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला भारतीय गांव, पहला भारतीय गांव जो है इसको क्या किया है? घोषित किया है। तो पहला भारतीय गांव ये हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जो है तिब्बत की सीमा पर ये पहला भारतीय गांव हो जाएगा और ये चीन से जो टच हुए जिलों में से जो है पहला भारतीय गांव ये हो जाएगा, ठीक है। यहां से जो है NH 7 गुजरता है, NH 7 यहां इस गांव से जो है क्या गुजरता है? NH 7। तो NH 7 जो है उस गांव से गुजरता है। और इसकी बात करें तो ये कौन सा हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा? चलिए फटाफट से बताइएगा। और ये जो गांव है ये उत्तराखंड के एक जिला है, चमोली जिला। उत्तराखंड में एक जिला है, जिला कौन सा हो जाएगा? चमोली जिला, याद रखिएगा। उत्तराखंड, उत्तराखंड में एक जिला है, उत्तराखंड में एक जिला है और जिला कौन सा हो जाएगा आपका? चमोली जिला। तो उत्तराखंड में जो है चमोली जिले का जो है गांव है। तो पूछा जा सकता है कि माणा गांव का संबंध जो है वो किससे हो जाएगा? तो माणा गांव जो है पहला भारतीय गांव है, याद रखिएगा, पहला भारतीय गांव, हेडिंग समझ लीजिएगा, पहला भारतीय गांव कौन सा हो जाएगा? तो माणा गांव हो जाएगा। पहला भारतीय गांव जो है कौन सा हो जाएगा? माणा गांव हो जाएगा, उत्तराखंड हो जाएगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा। हाँ जी, हाँ जी, मिस्र के काहिरा में अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन शॉटगन विश्व कप में स्वर्ण पदक किसने जीता? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कल या परसों जो है मैं करवाऊंगा आपके, आपसे जो है करवाऊंगा मैं। जो सुबह 9 से 10 भी चलती है ना, नहीं समझ में आता ना ये अगर स्पोर्ट्स से रिलेटेड current affairs, तो मैं कल पीडीएफ डालूंगा आपके लिए, कल पीडीएफ डालूंगा जिसमें आपको थ्योरिकल पार्ट जो है एक बार कवर कर लीजिएगा। कल एक बार जो है थ्योरिकल पार्ट यदि आप कवर कर लोगे तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड गलत नहीं होगा। और स्पोर्ट्स से आपके 2 प्रश्न अवश्य आएंगे, ये बात अभी से लिख लीजिएगा। खेल से आपके कितने प्रश्न आएंगे? 2 प्रश्न आएंगे, चाहे आप कौन सा भी टूर्नामेंट पढ़े और कौन सा टूर्नामेंट नहीं पढ़े, लेकिन दो अवश्य परीक्षा में प्रश्न आएंगे। ओके, हाँ जी, 3 बार गया हुआ मैं, ठीक है। ओके सचिन भाई 3 बार गया हुआ। अब देखिए अगला यहाँ पे बात कर, देखो मिस्र के काहिरा में अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन में शॉटगन में विश्व चैंपियन कौन रहे, फटाफट से बताइएगा, है ना। और देखो ये कौन रहे थे, तो मेराज अहमद खान। आप तो केवल इतना भी याद रख लोगे ना तब भी आपका काम हो जाएगा। ओके Okay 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 okay. तो यहाँ पर जो है मेराज अहमद खान जो है, यदि आप याद रख लोगे ना इतना भी, तब भी आपका काम हो जाएगा आराम से, है ना। चलिए अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने जो है NPCI, तो एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने NPCI के सहयोग से कौन सी नई सुविधा जो है क्या करी है, जो है पेश की है। एयरटेल पेमेंट बैंक, अब तो पेमेंट बैंक जो है कितने प्रकार के हो गए हैं, ठीक है। हाँ जी, सुबह जो है 11 से 12 चलती है, आपको मजा आ जाएगा उसमें पढ़ने में। जो है स्पोर्ट्स से रिलेटेड अगर current affairs चाहिए तो सुबह 11 से 12 चलती है। आज भी मैंने ली है, आज मैंने ICC under महिलाओं के बारे में बताया, उसके अलावा जो भुवनेश्वर में प्रतियोगिता थी हॉकी महासंघ वाली वो बता दी। तो आप ऐसे प्रतियोगिताओं को बिल्कुल मिस ना करिए। ये PDF के फॉर्म में भी मैं आपके पास डालूंगा, लेकिन आप इसको आराम से जो है क्लास के रूप में भी जो है समझ लीजिएगा मुझसे, ताकि आपका प्रश्न जो है वो क्या नहीं हो, रॉन्ग ना हो, ठीक है। ये कौन सा जो है इन्होंने नई सुविधा पेश की है, है ना। एयरटेल ने जो है कौन सी नई सुविधा जो है वो आपके लिए पेश की है, फटाफट से बताइएगा। चलिए, हाँ जी, हाँ जी, कौन सी नई सुविधा जो है क्या की है, पेश की है, देखो ओके ठीक है। इन्होंने जो है कौन सी नई सुविधा पेश की है, AEPS, यानी कि AEPS के लिए फेस और जो है ऑथेंटिकेशन जो है इन्होंने यह सुविधा जो है क्या करी है, पेश की है, ठीक है। चलिएगा, कौन सा हो जाएगा, तो सी आंसर हो जाएगा फेस जो है आर्टिफिकेशन, तो ये हो जाएगा आपका सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिएगा यहां पर सिलेक्शन लेना है ना तो ऐसा इतना आसान नहीं है। अब जो है ना काउंटडाउन, अब आपके दिल की धड़कन जो है वो भी बढ़ने लग जाएगी। आप देखिएगा, राष्ट्रीय SC/ST hub योजना किसने शुरू की है? राष्ट्रीय SC/ST hub योजना जो है वो किसने शुरू की है? राष्ट्रीय SC/ST hub योजना जो है वो किसने शुरू की है? देखो इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, SC/ST के लिए जो है एक अनुकूलन वातावरण बनाना, उनको जो है उद्योग में समर्थन देना, ये इसका उद्देश्य। हाँ फाइनल है भैया, ठीक है। तो SC/ST के लिए जो है उद्योग में बढ़ावा देना, उद्योग में उनकी भागीदारी को जो है बढ़ावा देना, उद्योग में जो है उनकी भागीदारी को क्या करना, बढ़ावा देना, ये जो है ये योजना जो हो जाएगी उद्योग में इनके भागीदारी को जो है क्या देना, बढ़ावा देना, ठीक है, ओके। जो केंद्र द्वारा अनिवार्य रूप से 4% खरीद पर जो है पूरा करने के लिए SC/ST उद्यमियों को जो है बढ़ावा और समर्थन देता है, ठीक है। तो केंद्र सरकार ने शुरू की और इसका मंत्रालय कौन सा हो जाएगा, MSME मंत्रालय। कौन सा हो जाएगा, MSME मंत्रालय। कौन सा हो जाएगा, मध्यम सूक्ष्म लघु उद्यम जो मंत्रालय हो जाएगा मिनिस्ट्री वाला, ये MSME मंत्रालय जो है वो इसका जो है क्या हो जाएगा, मंत्रालय हो जाएगा। यानी कि SC/ST hub योजना जो है किसने शुरू की है, तो SC/ST hub योजना जो है वो MSME मंत्रालय, M यानी micro small medium enterprises, MSME मंत्रालय द्वारा जो है इसको शुरू किया गया। उद्योग से रिलेटेड है, यानी कि SC/ST जो है उनका जो है योगदान जो है वो किसमें लेना, उद्योग में लेना। SC/ST जो है उनका योगदान जो है वो किसमें लेना, उद्योग में लेना। इसको अंडर एस्टिमेट मत करना, कर दिया ना तो फंस जाओगे और पता भी नहीं चलेगा कि कहां से current affairs कंप्लीट करे और कहां से नहीं करे। तो जो मैं करवा रहा हूं उसको साथ में लेके चलेगा। उसके अलावा हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं आपको current affairs की सारी चीजें अवेलेबल करवा दूंगा पूरे साल की, एक भी प्रश्न उससे बाहर नहीं जाएगा आपका।
ठीक है, ये है सिलेक्शन लेने के तरीके। बाद में मैं आपको बताऊंगा कि इस एग्जाम, इस पीडीएफ में से, इस बोर्ड से कहां से प्रश्न आए, तो वो भी मैं आपको क्लियर करूंगा, आप देखिएगा, चिंता मत करिएगा। अगला देखिएगा, किस ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी ने हाल ही में टेस्ट शतकों में के मामले में सर ड्रॉन ब्रैडमैन को पीछे छोड़ दिया है ना। टेस्ट शतकों के मामले में जो है किसको जो है सर ड्रेन जोड़ को जो है ब्रैडमैन को जो है क्या कर दिया, पीछे कर दिया। और ये कौन हो जाएंगे? हाँ जी बिल्कुल, ये कौन हो जाएंगे? तो स्टीव स्मिथ हो जाएंगे। क्लियर है, स्मिथ। अरे इतनी सी जानकारी भी होगी ना तो भी आपको सारा नहीं पढ़ना है, ठीक है, इतनी सी, हाँ ओके। ऐसा जी जो है मिल जाएगी पीडीएफ जो है, ओके। डेविस वार्नर नहीं होगा, स्टीव स्मिथ होगा, यही तो प्रॉब्लम है ना। देखो इससे आपको पहले तो इसको सोच लीजिए, इसको आराम से पढ़िएगा, फिर जो है दूसरे पे जाएंगे। तो पहला तो इसका देखिएगा, फिर अगला देखिएगा नेक्स्ट। हाल ही में जो है रिसजेंट नॉर्थ ईस्ट जो है नैरेटिव्स ऑफ चेंज नामक पुस्तक लिखी है। ए रिसजेंट नॉर्थ ईस्ट पुस्तकों के नाम याद रखिएगा, एक पुस्तक पूछी जाएगी आपको, एक पुस्तक का नाम जो है 100% जो है पूछा जाएगा, 100% जो करंट में लिखे गए हैं। और ऐसे कुछ पुस्तकें ऐसी है जो IT में लिखी गई है, जो IT क्षेत्र में लिखी गई है। तो करंट के कुछ ऐसे पुस्तकें जो आपको याद रखनी है, जहां से प्रश्न आपको पूछा जाएगा। ओके, अगला देखिएगा, हाल ही में a resurgent north east narratives जो है ऑफ चेंज नामक पुस्तक किसने लिखी है? नैरेटिव ऑफ चेंज नामक पुस्तक जो है वो किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के रचयिता कौन हो जाएंगे? चलिए ओके, ये दिल्ली के वर्तमान परिवहन आयुक्त है, ठीक है, दिल्ली के वर्तमान जो है ये क्या है, परिवहन आयुक्त है। और इनका नाम क्या हो जाएगा? आशीष कुंद्रा। किसने लिखी है? आशीष कुंद्रा। आशीष कुंद्रा ने जो है यह पुस्तक लिखी है, ठीक है, आशीष कुंद्रा। चलिए ओके, तो आशीष कुंद्रा ने जो है यह north east narratives of change नामक पुस्तक जो है, narratives of change नामक पुस्तक जो है किसने लिखी है? आशीष कुंद्रा ने। नॉर्थ ईस्ट the resurgent, ये ऐसे याद रखना पड़ेगा इसको, कुछ तो रखना पड़ेगा, ठीक, ओके। हाँ जी, आशीष कुंद्रा, लोड लेना पड़ेगा भैया, लोड लीजिए। मैं तो कह रहा हूँ एग्जाम तक जो है लोड लेते हुए चलिए, वरना रह जाओगे। एग्जाम तक तो लोड लेके ही चलना पड़ेगा, बिना लोड लिए अगर आप एग्जाम तक जो है चलोगे तो रह जाओगे। एग्जाम तक तो आपके दिमाग में टेंशन होनी चाहिए कि हमें बहुत अच्छा कवर करना है या बहुत अच्छा कवर करना है। एक नज़र घुमा के आइए, क्या रीजनिंग हो गई, क्या मैथ्स हो गई, क्या कंप्यूटर हो गया, क्या कंप्यूटर में कोई भी प्रश्न आएगा मैं कर लूंगा, ऐसा अपने आप से सवाल करिए। क्या करंट आ गया, करंट से कोई भी प्रश्न आएगा क्या मैं कर लूंगा, क्या मैं रैंडमली कोई प्रश्न किताब उठा के अगर उसको सोल्व करूँ तो क्या मेरे 10 में से 9 हो रहे हैं, ऐसा सवाल अपने आप करिए। और जो लोड नहीं लेगा ना वो जिंदगी भर रह जाएगा फिर, ये बात समझ लीजिएगा। तो लोड लेकर के तो काम चलना है, अभी तक तो आपने लोड लिया नहीं था, अब लीजिएगा, अब लेके जो है थोड़ा सा कवर करिएगा। तो अब आपकी क्षमता जो होती है ना, वो कहते हैं ना कि जब जिंदगी दाव पे लगी है, हमेशा याद रखिएगा, जब कहते हैं ना कि जिंदगी जब दाव पे लगी है तो रफ्तार जो है क्या हो जाती है, दुगनी हो जाती है। बस वो वाला टाइम इसके बाद ये टाइम गया ना, फिर आपको 1-1.5 साल 2 साल फिर इंतजार करना पड़ेगा, समय अनुकूल होगा या नहीं होगा, समय कैसा हो जाएगा, तो वो फर्क पड़ जाएगा आपको। इसलिए जो है जो भी करना है वो अभी करना है, यहीं पे निकलना है। 21 तारीख को आपका सिलेक्शन हो जाएगा, सिलेक्शन आपका 21 तारीख को हो जाएगा, इसके बाद में तो आपका रिजल्ट आएगा। तो रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना और बहुत आगे निकलना, याद रखिएगा, है ना। चलिए, तो ये बस इतनी सी, अपन ज़्यादा मोटिवेशन वाली बातें नहीं करेंगे क्योंकि उसके लिए सर है अपने, सर बात करेंगे आपसे। अगला देखिएगा, हाल ही में किस राज्य में महंगाई राहत शिविर शुरू किया है? महंगाई राहत शिविर जो है शुरू करने वाले कौन सा हो जाएगा? हाँ जी सर, थोड़ा साइड हटा करो क्वेश्चन पढ़ने के लिए, ठीक है। महंगाई राहत, महंगाई पर जो है, हाँ की ओके। देखो परम सर बोलते हैं टेंशन मत लो सब हो जाएगा, आप बोल रहे लोड, देखो पढ़ोगे नहीं तो कैसे चलेगा, टेंशन तो थोड़ी तो पढ़ाई को लेकर के तो लेनी पड़ेगी यार। आज मैं पढ़ा नहीं, अपने आप से सवाल तो करना पड़ेगा कि आज पूरा दिन मेरे निकल गए 12 घंटे, इनमें 12 घंटे में जो है मैं कितने घंटे पढ़ा, ये लोड नहीं लेंगे तो वो टेंशन नहीं होगी तो कैसे चलेगा। कभी कभी टेंशन होनी चाहिए यार, आज 5 घंटे ज़्यादा सो गया, आज पढ़ाई नहीं हुई, इस तरीके से टेंशन होनी चाहिए। बाकी सबकी अलग अलग है, लोड नहीं लोगे तो कोई बात नहीं, पढ़े रहो आराम से, कुछ मत करो, लोड मत लो, जो होना है वो तो होगा ही होगा। तो नहीं पढ़ेंगे, होना क्या है, जो नहीं पढ़ेंगे वो रह जाएगा, जो पढ़ेगा वो आगे निकल जाएगा, पढ़ेगा वो लोड लेगा, जो नहीं पढ़ेगा वो रह जाएगा। चलो चलो ओके, हाँ जी, फ्री माइंड से एग्जाम तो एग्जाम तब तक लीजिएगा, 20 तारीख तक तो लोड लेना, 21 तारीख को फ्री रहिएगा आराम से 2 दिन, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? राजस्थान हो जाएगा, है ना। राजस्थान में जो है इसके लिए बजट भी पारित किया गया था। अगला देखिएगा, एयरटेल पेमेंट बैंक कब शुरू किया गया? चलो, एयरटेल पेमेंट बैंक जो है वो कब शुरू किया गया? एयरटेल पेमेंट बैंक जो है वो बड़े पैमाने पर कब शुरू किया गया था? तो 2017 में जो है इसको क्या कर दिया गया था, शुरू कर दिया था। तो एयरटेल पेमेंट बैंक की शुरुआत जो है वो 2017 में हो गई थी। क्लियर? चलिए ओके, हाँ जी, हाँ जी, जिसको सिलेक्शन विश्वास है, चलिए मैं भी चाहता हूं कि आपका सिलेक्शन 100% हो जाए। अगला देखिए, तेलंगाना सरकार द्वारा शुरू की गई ताड़ी टेम्पर्स योजना, क्या कौन सी? देखो ताड़ी टेम्पर्स के लिए जो है नई बीमा योजना का जो है शुरू की गई है, उसका नाम क्या हो जाएगा? जो ताड़ी टेम्पर्स है, ताड़ी टेम्पर्स के जो किसान हैं उनके लिए जो है यह योजना शुरू की गई है और इसका नाम हो जाएगा रायथू भीम। ये योजना जो है कौन सी हो जाएगी? जगनमोहन रेड्डी। चलिए हाँ जी, सॉरी तेलंगाना सरकार है तो आपके चंद्रशेखर राव हो जाएंगे, अब तो चेंज है, ठीक है, तो ये हो जाएगा। ओके हाँ जी, हाँ जी, टेंशन तो होती है, अपने आप से पूछिए, जिसका नहीं होगा उस दिन फिर आराम से लीजिएगा लोड, घर वाले डालेंगे, अक्सर ऐसा होता ही है। अगला देखिएगा, बैन एंड कंपनी की future of India retail payments, Bain and company की future of India retail payments report के अनुसार unified payments interface, unified payment interface यानी कि यूपीआई पर मर्चेंट भुगतान वित्त वर्ष 2026 तक से बढ़कर 1 ट्रिलियन डॉलर होने की उम्मीद है। तो कितने परसेंटेज ये 1 ट्रिलियन में लगेगा? 1 ट्रिलियन बढ़ने में जो है कितना परसेंटेज लगेगा, ये प्रश्न पूछा गया है। तो एक ट्रिलियन बढ़ने में जो है यूपीआई यानी कि यूपीआई मतलब यूनिफाइड जो है क्या हो जाएगा, यूनिफाइड पेमेंट्स जो है इंटरफेस। तो यूपीआई का मतलब हो जाएगा यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। और जो है ये 1 ट्रिलियन होने की उम्मीद जो है वो कितनी हो जाएगी, तो 40 से 50 कितनी हो जाएगी, हाँ जी 40 से 50। अपने आप पे भरोसा करिएगा और जीत जाइएगा। बस थोड़ा सा टेंशन लेके पढ़ाई को करना है, यार पढ़ाई नहीं हुई मेरी, यार याद नहीं हो रहा, इस तरीके से करके इसको कर लीजिएगा कंप्लीट। ओके, उसके बाद आराम से फ्री ही फ्री है, दुनिया भर फ्री ही फ्री है, आराम से फ्री है, आराम से पूरा आप बहुत फ्री हो, फिर बहुत फ्री। एक बार सिलेक्शन हो गया ना, आपकी मर्जी की गाड़ी, आपकी मर्जी का घूमना, सरकारी नौकरी में ये समझ लो कि लोड ना के बराबर है। तो एक बार सिलेक्शन ले लो, बस एक बार ले लो, काश इस भर्ती में सब निकल जाए, बस वो वाला रखो कि काश इस भर्ती में मैं निकल जाऊं, इस तरीके से मैं मेहनत करूं, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर आप जो है इस तरीके से होता तो मैं मेरा शेड्यूल क्या होता मैं कभी बताऊंगा आपको। अगर इस तरीके से मैं आता तो नेगेटिव मार्किंग तो होगी, चाहे अपडेट हो चाहे अपडेट नहीं है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने विजाग टेक पार्क की जो है आधारशिला रखी है, इसे किस ग्रुप में जो है ये इसे जो है कौन सा ग्रुप जो है स्थापित करेगा? चलिए, हाँ जी, हाँ जी, ओके ओके ओके, चलिए कोई नहीं बुरता है ज्ञानेंद्र भाई, और जो तुम्हारी मर्जी हो वो करो ना, किसने रोका है, फिर आपकी इच्छा हो वैसे करो, है ना, मत पढ़ो मत लो टेंशन, आप आराम से शांति से रहो ना, किसने किसने रोका आपको। चलेगा, देखो 28,844 करोड़ के जो है उससे जो है ये पार्क बनाया गया, 28,844 करोड़, सॉरी 21,844 करोड़ का ये जो पार्क जो है वो विकसित किया जाएगा। और ये पार्क जो है वो अडानी ग्रुप, ये पार्क जो है वो कौन सा ग्रुप हो जाएगा, तो इस पार्क को लेकर के जो है अडानी ग्रुप जो द्वारा जो है यह पार्क जो है क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हो जाएंगे, तो जगन रेड्डी, है ना, जगन मोहन रेड्डी, तो ये हो जाएंगे जगन मोहन रेड्डी, ठीक है, जगन मोहन रेड्डी, ठीक। तो ये अडानी ग्रुप को ये दिया गया है और अडानी ग्रुप जो है विजाग टेक पार्क जो है इसमें आधारशिला रखी गई, उसको विकसित करेगा, ठीक है, हाँ जी, ओके ओके। अगला देखिएगा, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख के रूप में जो है किसे चुना गया? भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख के रूप में जो है किसे जो है चुना गया, ठीक है। तो नए उप प्रमुख के रूप में जो है एयर मार्शल आशुतोष दीक्षित को चुना गया। किसे चुना गया? कुछ ऐसे प्रश्न है जिसको मैं सीधा कर रहा हूं। एयर मार्शल आशुतोष दीक्षित को चुना गया। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन, अगला देखिए, हाल ही में किस कंपनी को भारत में टेलीकॉम लाइसेंस मिला है? हाल ही में भारत की कौन सी कंपनी है जिसमें भारत में टेलीकॉम लाइसेंस मिला है? वहां कौन सी कंपनी है जिसको जो है भारत में टेलीकॉम जो है लाइसेंस मिला है? अब ये ऐसे प्रश्न जो है वो सीधे पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये कब मिला? तो मई 2023 में मिला। कौन सी कंपनी हो जाएगी जिसपे अपन जो है वीडियो कॉल करते हैं, जिसपे अपन जो है क्या करते हैं, ओके वीडियो कॉल करते हैं। 47 को चेक करना है, चलिए, हाँ जी, रायथुबीम सही तो है, सही है, सही है, चेक कर लिया भैया, रायथुबीम है, ओके चेक करके हो गया है ना। कौन सी हो जाएगी ये कंपनी, कौन सी हो जाएगी? जूम हो जाएगी। भावना जी चेक कर लिया मैंने, है ना, चलिए ओके। ये कौन सी हो जाएगी? जूम, जिस पे अपन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं। तो इसको जो है भारत में टेलीकॉम कंपनी का जो है क्या मिल गया है, लाइसेंस मिल गया है। हालांकि इसकी जो होममेड कंपनी है, इसकी जो है इसकी जो है कौन सी कंपनी है, होममेड कंपनी है, उसको जो है यह सेवा जो है सुविधा जो है उपलब्ध हो चुकी है। क्लियर, चलिए हाँ जी, ओके चलिए, हाँ जी सर एक बार प्लीज़ जनवरी वाली क्लास का 109 और 128 क्वेश्चन करंट के अलावा मनीषा जी कुमार जी कह रही, ठीक है मैं देखता हूँ क्या उसमें प्रॉब्लम है, वो देख के फिर मैं सही करवाता हूँ, अगर कोई दिक्कत आई होगी तो। कौन सा हो जाएगा 109 और 128, ठीक है मैं याद रख के बता दूंगा, अगर ऐसा कुछ होगा तो मैं देख लूंगा। अभी अगला देखिएगा, हाँ जी, भारतीय रिजर्व बैंक ने किसके साथ मिलकर ग्लोबल टेक कंपटीशन जो है कंपटीशन G20 जो है टेक स्प्रिट का जो है क्या की है, शुरुआत की है। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने किसके साथ मिलकर global tech competition G20 tech spirit की जो है क्या करी है, शुरुआत की है, ठीक है। तो किसके साथ में मिलकर करी है, ठीक है। तो एक बार तो देखिए दो, World Bank, State Bank of India, World Economics और जो है बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट। तो देखो किसके साथ में मिलकर जो है की है, ठीक है। तो भारतीय रिजर्व बैंक, एक तरफ तो हो जाएगा RBI, एक तरफ तो क्या हो जाएगा RBI हो जाएगा, ठीक है। तो RBI तो हो गया एक तरफ, और दूसरी तरफ कौन हो जाएगा, ठीक है। तो बात करें दूसरी तरफ, ठीक है, तो दूसरी तरफ कौन हो जाएगा, तो दूसरी तरफ हो जाएगा देखो ना, ओके, एक यहां पर जो है एक और कंपनी है BSI, इसको कहेंगे अपन BSI, bank for international settlement. तो ये कौन सी हो जाएगी, bank for international settlement, bank for international settlement हो जाएगी। इन दोनों ने मिलकर के जो है यहां पर जो है global tech competition G20 tech spirit की जो है क्या करी है, शुरुआत करी है, ठीक है। हाँ जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए ओके, हाँ जी, ओके ओके। गीता होगा उसका सर, किसका भैया, किसका गीता होगा बताइए। ओके हाँ जी हाँ जी, किसका गीता होगा, 47 में गीता होगा, कैसे गीता होगा भैया, चलो 47, चलिए कहाँ पे लिखा है गीता, अच्छा कर्मिकुला बैंक, ठीक है देख लेते हैं एक बार, मेरे पास इसका व्याख्या भी पड़ी हुई है। ओके यस यस यस, हाँ जी, ओके ओके ओके, चलिए हाँ जी ठीक है, हाँ जी, इसका आंसर चेंज कर लीजिएगा, मैंने दोबारा से चेंज करवा रहा हूँ। गीता कर्मिकुल भीम हो जाएगा, और ये इसलिए हो जाएगा क्योंकि जो है रायथु भीम जो ऑलरेडी योजना चल रही है उसके समान होगी, है ना, ठीक है। तो ये आंसर सही कर लीजिएगा, गीता हो जाएगा इसका, कर्मिकुला जो है भीम हो जाएगा, गीता कर्मिकुला भीम हो जाएगा। क्लियर, चलिए बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ठीक है। अगर ऐसा कुछ होता है तो जरूर बता दिया करो, ठीक है। तो ये कौन सा हो जाएगा, bank for international settlement. Clear है आपका, क्लियर है आपका आंसर, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ जी ठीक है, चलिए हाँ जी मैंने कर दिया, क्लियर कर दिया।
ठीक है, चलो फिर से अगला देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर। संघाई सहयोग संगठन के विदेशी मंत्रियों की बैठक कहां पर आयोजित हुई थी? संघाई सहयोग संगठन के विदेशी मंत्रियों की बैठक जो है वो कहां पर आयोजित हुई थी? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलेगा। तो ये बैठक कहां पर आयोजित हुई थी? देखो दो प्रश्न है, ये बैठक कहां पर आयोजित हुई थी? अब देखिए 7 से 9 मई जो है ये बैठक जो है वो मतलब जो है 7 से 9 मई, सॉरी 4-5 मई, 4-5 मई को जो है इसका आयोजन जो है वो कहां पर किया गया? तो देखो 4 से 5 मई, 4 से 5 मई 2023 को इसका आयोजन जो है वो कहां पर हुआ? तो गोवा में, ठीक है। 4 से 5 मई 2023 को इसका आयोजन जो है वो कहां पर हुआ था? तो वो हुआ था गोवा में, ठीक है। तो 4 से 5 मई इसका आयोजन जो है वो कहां पर हुआ था? गोवा में हुआ था। तो पहली बात। दूसरा जो है इसकी मुख्य बैठक जो होगी वो होगी आपकी नई दिल्ली में, और वो होगी जुलाई में। तो इसकी जो मुख्य बैठक है, याद रखिएगा, मुख्य बैठक जो है, मुख्य बैठक की बात करें तो मुख्य बैठक जो है वो जुलाई 2023 में, जुलाई की बात करेंगे, नेक्स्ट मंथ जो होगा जुलाई में, जुलाई में इसकी डिटेल पूरी दे देंगे। जुलाई की बात करेंगे, जुलाई 2023 में इसकी मुख्य बैठक जो है वो दिल्ली में आयोजित होगी। तो अभी जो 4 से 5 मई वाली बात करें, ऑप्शन में दिल्ली है, लेकिन फिर भी आंसर में क्या आ जाएगा इसका? गोवा आएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा? गोवा आ जाएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। बंगाल की खाड़ी में उठने वाले चक्रवाती तूफान साइक्लोन मोचा को किस देश द्वारा नाम दिया गया था? इसको नाम किस देश ने दिया था? ये साइक्लोन जो मोचा है इसको नाम किस देश ने दिया था? याद रखिएगा ये जो 7 से मई जो है ये पूर्वी तट पर टकराने की जो है उम्मीद करी थी, यानी कि जो 7 से 9 मई को जो है ये पूर्वी तट पर टकराएगा। ये बंगाल की खाड़ी के आसपास वाले क्षेत्रों में आया था। यह तूफान जो है वो कहां पर आया था? बंगाल की खाड़ी। तो बंगाल की खाड़ी के आसपास, तो बंगाल की खाड़ी जो है कौन से हो जाएगी? तो कौन सा तट हो जाएगा? पूर्वी तट के आसपास जो है ये 7 से 9 मई, 7 से 9 मई जो है ये टकराएगा, ठीक है। तो ये साइक्लोन जो है इसको कौन से देश ने जो है नाम दिया था? याद रखिएगा, नाम देने वाला देश कौन सा था? फटाफट से बताइएगा, इसको कौन से देश ने जो है नाम दिया था, ठीक है, ओके ओके। तो इसकी भविष्यवाणी ऑलरेडी जो है कर दी थी। ओके, क्या आंसर हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा यमन। हमें राजस्थान जीके चाहिए आईए के लिए, इंडिया जीके नहीं सर जी प्लीज, दोनों ही जरूरी है भैया। और इसके बाद जो है मैं राजस्थान जीके पे आऊंगा, चिंता मत करिएगा। टॉप 300 प्रश्न राजस्थान जीके के करवाऊंगा, आपका प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। टॉप 300 प्रश्न। उसके अलावा नई विधानसभा के बारे में पढ़ा दूंगा, आपका प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। इससे फ्री हो जाए एक बार, इससे अपन फ्री हो जाए, सभी भाई बहन इससे फ्री हो जाए तो वो अपन कर लेंगे। अगला, Maitri super thermal power plant के एकीकरण के बाद एनटीपीसी ग्रुप की स्थापित क्षमता कितनी है? तो Maitri super thermal power plant के एकीकरण के बाद एनटीपीसी ग्रुप की स्थापित क्षमता जो है कितनी हो जाएगी? एनटीपीसी ग्रुप जो है इसकी स्थापित क्षमता कितनी हो जाएगी? तो इसकी स्थापित क्षमता जो है ये बात मान के चलेगा 7 जो है 72,304 कितनी हो जाएगी? बिल्कुल यमन ने दिया था 72,304 मेगावाट हो जाएगी, ठीक है, 72,304 मेगावाट।
तो जो आंसर जल्दी जल्दी करेंगे, देखो centre for monitoring India economy के अनुसार भारत की बेरोजगारी दर मार्च में 7.8 से बढ़कर अप्रैल 2023 में कितनी हो गई। अब ऐसे प्रश्न जो है वो एग्जाम में नहीं पूछेंगे क्योंकि इनमें हो सकता हो कि सरकार की जो है क्या हो जाए, आलोचना हो जाए। तो ये कितनी हो गई फटाफट से बताइए कि ये मार्च में 7.8 से बढ़कर जो है कितनी हो गई है, अप्रैल 2023 की बात करें तो अप्रैल 2023 में कितनी हो गई है, तो कितनी बेरोजगारी दर जो है कितनी हो गई। चलिए ओके, हाँ हाँ जी हाँ जी, राजस्थान जीके के टॉप 300 ही कराओगे क्या, उसमें मंथली नहीं करवाओगे क्या? मंथली भी करवा देंगे ना, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मंथली करवा देंगे। यदि आप चाहोगे तो मैं मंथली करवा दूंगा और सारे प्रश्न जो है सुजत से उठा लूंगा, उसकी चिंता आप मत करिए, आपका काम हो जाएगा। करंट अफेयर करवा दूंगा 100%, एक भी राजस्थान का प्रश्न जो है वो बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, उसकी चिंता आप मत करिएगा, है ना। चलिए कौन सा हो जाएगा ये, तो 7.8 से बढ़कर के कितना हो गया, 8.11% जो है पहुंच गई है। मतलब जो है अभी कितनी हो गई है बेरोजगारी दर, 8.11% जो है वो बेरोजगारी दर हो गई है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगला देखिएगा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है। World press freedom index, press यानी कि जो है मीडिया के लिए है ना, इसमें भारत की जो है याद रखिएगा भारत की रैंकिंग क्या हो जाएगी। ओके, तो भारत की रैंकिंग की बात करें 163, 100, अब ये प्रश्न ऐसे इंपॉर्टेंट है, जो रैंकिंग वाले प्रश्न आएंगे वो आपके इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत की रैंकिंग क्या रहेगी, तो भारत की रैंकिंग क्या रहेगी देखो, ओके हाँ जी, पिछले साल इसमें जो है भारत का स्थान जो है वो 150वां था, तो पिछले साल कितना था, पिछले वर्ष 150वां स्थान था, इस वर्ष जो है वो कितना हो जाएगा 2023 में जो है कितना हो जाएगा 161वां स्थान। भैया 11 पायदान से गिरावट आई है, 11 पायदान से जो है क्या आई है, गिरावट देखने को मिली है। तो 11 पायदान से जो है क्या देखने को मिली है, गिरावट देखने को मिली है। क्या हो जाएगा 161, 161 स्थान हो जाएगा। तो जो है कौन सा स्थान हो जाएगा 161, तो यहां पर क्या हो जाएगा 161। अगला देखिए, भारत के star javelin athlete Neeraj Chopra ने किस इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है, किस इवेंट में जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, याद रखिएगा। और इस इवेंट कौन से इवेंट में जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, और इन्होंने 88.78 जो है ये जो है भाला जो है क्या किया था, थ्रो किया था। जेवेलिन थ्रो जो है वो इन्होंने 88.78 जो है मीटर, यहां पर जो है 78 मीटर जो है क्या किया था, भाला जो है थ्रो किया था, थ्रो किया था 7 पॉइंट जो है 78 मीटर जो है भाला क्या किया था, थ्रो किया था। तो ये बात समझ लीजिएगा कि 78 मीटर जो है भाला जो है इन्होंने क्या किया था, थ्रो किया था, ठीक है, ओके आगे बताइएगा, हाँ जी किसमें किया था इन्होंने, ओके हाँ जी ओके हाँ जी, तो ये कौन सा हो जाएगा, Doha diamond league, Doha diamond league कौन सा हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है हाँ जी, वर्ल्ड एथलेटिक, ठीक है, देखते हैं किसका आंसर आया। बी किसी का आया क्या, बी किसी का भी नहीं आया, ठीक है चलो हाँ जी ठीक है ओके ओके, कौन सा हो जाएगा? चलिए चलिए बी राइट है, ठीक है, हाँ जी हाँ जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा। ओके, अगला देखिएगा, बीआरओ ने कहा पर 64वें बीआरओ दिवस पर एक एकता और श्रद्धांजलि दिवस समारोह अभियान का जो है क्या किया गया, आयोजन किया। बीआरओ द्वारा जो है कहां पर यह किया गया? बीआरओ का मतलब समझे, चलिए बीआरओ का मतलब होता है सड़क सुरक्षा संगठन, यानी कि जो सीमा सड़क संगठन, सीमा सड़क संगठन ने देखो अभियान की बात करें तो अभियान कौन सा हो जाएगा? तो अभियान हो जाएगा इन्होंने एकता और श्रद्धांजलि अभियान। अभियान कौन सा हो जाएगा? तो अभियान हो जाएगा आपका एकता और श्रद्धांजलि अभियान। तो एकता और अभियान जो है श्रद्धांजलि, एकता एवं श्रद्धांजलि, ठीक है, श्रद्धांजलि अभियान। तो एकता और श्रद्धांजलि अभियान की बात करेंगे, अभियान कौन सा हो जाएगा? एकता और श्रद्धांजलि अभियान, ठीक है। तो एकता और जो है श्रद्धांजलि अभियान जो है, और ये अभियान जो ये कौन से नंबर का हो जाएगा? तो 64वां। कौन सा हो जाएगा? 64वां हो जाएगा, क्लियर है। और इसका आयोजन जो है वो कहां पर किया जाएगा? तो दिल्ली में। इसका आयोजन कहां किया जाएगा? दिल्ली में किया जाएगा, ठीक है। हाँ जी सर जी, क्लास कब तक चलेगी? चलेगी जब तक अपने जान में जान है तब तक चलेगी। ओके, किस भारतीय जिले ने ओडीएफ खुले में जिले ने ओडीएफ खुले में शौच मुक्त प्लस रैंकिंग में पहला हासिल जो स्थान जो है क्या किया है, हासिल किया है? यानी कि जो है ऐसा कौन सा जिला है जिसने जो है ओडीएफ प्लस में जो है ओडीएफ प्लस जिला बनकर जो है उल्लेखनीय कार्य किया है? ओके, स्वच्छ भारत मिशन के तहत, याद रखिएगा, स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो है ऐसा कौन सा जिला है जो पहला ओडीएफ जिला बना है, जिसने पहला स्थान हासिल किया है, ठीक है। तो ये स्वच्छ भारत मिशन के तहत था, स्वच्छ भारत मिशन के तहत, ठीक है। अब राज्य कौन सा हो जाएगा? तो देखो राज्य हो जाएगा केरल से। राज्य कौन सा हो जाएगा? राज्य हो जाएगा केरल। और केरल में जो है जहां से राहुल गांधी जी ने चुनाव लड़ा था, केरल, केरल में जगह कौन सी हो जाएगी? वायनाड। कौन सी हो जाएगी? केरल में जगह कौन सी हो जाएगी? वायनाड। इंपॉर्टेंट है जिला, याद रह जाएगा, वायनाड। ओडीएफ प्लस मतलब खुले में शौच मुक्त हो गया। अब इस गांव में जो है खुले में शौच नहीं किया जाता, इस जिले में कहीं पर भी जो है खुले में जो है शौच मुक्त नहीं किया जाता है, यानी कि जो है शौच नहीं किया जाता। ये बात समझ लीजिएगा। रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया, बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा प्रश्न आएगा, सीधा एक नंबर देके जाएगा आपको। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्ब्स 2023 की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज्यादा कमाने वाले 10 खिलाड़ियों की सूची में शीर्ष नंबर पर कौन है? 10 जो है सबसे ज्यादा कमाने की जो है कमाने वाले खिलाड़ियों की सूची में 10 खिलाड़ियों की सूची में शीर्ष पर कौन है, सबसे जो है अव्वल नंबर पर कौन है, सबसे ऊंचे दर्जे पर कौन है, तो वो बताइएगा फटाफट से। हाँ जी, ओके, हाँ जी, सबसे ऊंचे दर्जे पर कौन हो जाएगा? फटाफट से बताइएगा मुझे। हाँ जी, फटाफट से बताइएगा कौन सा हो जाएगा, कौन हो जाएगा? तो आपको पता है, सही है, रोनाल्डो हो जाएगा। कौन हो जाएगा? रोनाल्डो। सिंपल क्वेश्चन है, कौन हो जाएगा? रोनाल्डो हो जाएगा। हाँ जी, हाँ, अर्जेंटीना के फुटबॉलर है, अर्जेंटीना। ओके, हाँ जी, कौन हो जाएंगे? ओके, इंदौर नहीं है वो, अपन एक जिले की बात कर रहे हैं, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? चलिए रोनाल्डो, सॉरी सॉरी सॉरी, अपन ने रोनाल्डो नहीं, मेसी, मेसी हो जाएगा। ये कहाँ के हैं? अर्जेंटीना के। मेसी कहाँ के हैं? तो अर्जेंटीना के हैं। मेसी कहाँ के हैं? तो अर्जेंटीना के हो जाएंगे। क्लियर? तो अर्जेंटीना के इसमें सबसे ज्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में सबसे टॉप पे हैं, ठीक है, हाँ जी, ठीक है। तो मेसी जो है यहाँ पर जो है सबसे पहले, ठीक है, ओके, ठीक है, हाँ जी, मेसी हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, क्लियर। अगला देखिएगा, किस शहर में भारत का पहला अंडर सी टनल जो है उसका जो है क्या किया जा रहा है? निर्माण किया जा रहा है। समुद्र के अंदर टनल, याद रखिएगा कौन सा हो जाएगा? समुद्र के अंदर, समुद्र के अंदर टनल, समुद्र के अंदर जो है क्या बनाई जा रही है? टनल बनाई जा रही है, ठीक है। किस शहर में जो है समुद्र के अंदर जो है क्या बनाई जा रही है? टनल बनाई जा रही है। और ये टनल जो है ये मरीन ड्राइव को जो है बांद्रा से जोड़ेगी। मरीन ड्राइव को जो है किससे जोड़ी जाएगी? तो मरीन ड्राइव को जो है बांद्रा से जोड़ा जाएगा। किसके तहत, किससे जोड़ा जाएगा? मरीन ड्राइव को जो है किससे जोड़ा जाएगा? इसके तहत बांद्रा से जोड़ा जाएगा। और इसमें जो है इसका टोटल जो खर्चा आने वाला है वो 12,721 करोड़। टोटल कितना आ जाएगा? 12,721 करोड़ का जो है जो खर्चा आने वाला है। और ये कहां पर हो जाएगा? तो ये हो जाएगा मुंबई, ठीक है, हाँ जी, ओके, हाँ जी, अरे ये अलग है, ओके, ये अलग है, वो अलग है, ये अलग है, ओके। भारत समुद्र के नीचे की, वो हुगली नदी वाली नहीं है, अरे वो अलग है, ये अलग है भैया, ठीक है। ये मुंबई कोस्टल रोड प्रोजेक्ट के तहत बनाई जा रही है। ये किसके तहत बनाई जा रही है? मुंबई कोस्टल रोड प्रोजेक्ट के तहत बनाई जा रही है। किसके तहत बनाई जा रही है? रोड प्रोजेक्ट के तहत। क्लियर है? कोलकाता में भी करने वाला था, लेकिन जो है इसका आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई होगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई होगा, ठीक है। चलो, हाँ जी, किसी ने मुंबई नहीं दिया, मुंबई किसी ने नहीं दिया, कोई बात नहीं। अगला देखिएगा, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन योजना की जो है शुरुआत की गई? हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन योजना की जो है क्या करी? शुरुआत करी, ठीक है। चलिए, हाँ जी, हाँ, ठीक है, ठीक है। देखो, विदेशी भाषा के साथ साथ भारतीय भाषा को भी जो है इसके तहत प्रमोट किया गया।
और ये रोजगार को जो है बढ़ावा देने वाली योजना हो जाएगी। ये योजना कौन सी हो जाएगी? रोजगार को बढ़ावा देने वाली हो जाएगी। और ये योजना जो है वो कहां पर शुरू की गई है? उत्तराखंड में शुरू की गई, यूपी में नहीं की गई है, उत्तराखंड में जो है यह योजना जो है क्या की गई है? शुरू की गई है, ठीक है। चलिए, तो ये हो जाएगी उत्तराखंड में हो जाएगी, यह योजना जो है वो उत्तराखंड में हो जाएगी, उत्तराखंड की सरकार द्वारा शुरू। हाल ही में भारत का पहला international multi modal logistic park जो है कहां बन रहा है? हाल ही में भारत का पहला international multi modal logistic park जो है वो कहां बन रहा है? तो international multi modal logistic park जो है वो कहां बन रहा है, ठीक है। देखो भारत का है, कहां बन रहा है? देखो 1424 करोड़ की लागत से बन रहा है। कहां कितने से बन रहा है? 1424 करोड़ की लागत से बन रहा है। तो इसमें लागत कितनी आएगी? 1424 करोड़। तो 1424 करोड़ की लागत से जो है इसमें बन रहा है, क्लियर है। अब देखो पीपीपी के तहत बन रहा है, ठीक है, ठीक है। किसके तहत बन रहा है? पीपीटी के तहत। तो देखिए इस प्रोजेक्ट को Reliance Industries public private partnership के तहत जो है बनाने की जो है क्या करी है, घोषणा करी है पीपीपी के तहत जो है। चलिए रिलायंस इंडस्ट्री द्वारा, रिलायंस द्वारा जो है पीपीपी द्वारा बनाया जाएगा, पीपीपी द्वारा जो है बनाया जाएगा। तो रिलायंस इंडस्ट्री में जो है पीपीपी द्वारा, उसके द्वारा बनाया जाएगा। पीपीपी का मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो ये हो जाएगा पब्लिक प्राइवेट और पार्टनरशिप, ठीक है। तो उसके तहत जो है इसको, इस प्रोजेक्ट को जो है बनाया जा रहा है। और इस प्रोजेक्ट को कहां पर बनाया जाएगा तो आप सभी मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके, सभी ने मुझे बता दिया सर करण जी के तो राजस्थान का आएगा ना, राजस्थान का और इंडिया दोनों का आएगा भैया, है ना, राजस्थान का और इंडिया दोनों का आएगा, ठीक है। तो ये कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा असम। ये कौन सा हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा असम, ठीक। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहां से फिर से आगे बढ़ेंगे, देखिएगा अगला, अगला देखिएगा, हाँ जी ओके, हाँ जी। और इसमें जो है अगर इसमें इसकी भी बात की जाए तो जो है इसमें से 783 करोड़ रुपए का जो निवेश जो है वो रिलायंस करेगी, ठीक है। 783 करोड़ रुपए का निवेश जो है टोटल में से 783 करोड़ रुपए का निवेश जो है वो कौन करेगी? तो रिलायंस करेगी। देखो आपके पेपर सिर्फ एक बनेगा, सिर्फ एक बनेगा और current affairs के क्वेश्चन बहुत है, तो सिर्फ एक पेपर में सीधा प्रश्न पूछा जाएगा कि international multi modal logistic park जो है वो कहां स्थापित किया जा रहा है, कब स्थापित किया गया, कंपनी वगैरह कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, किस कौन से राज्य में स्थापित किया जा रहा है, क्योंकि current affairs का एक दायरा है, एक फिक्स क्वेश्चन है। ऐसा नहीं है कि उनको लेके जो है खींच करके लंबा लेके जाए, एक फिक्स क्वेश्चन है, वो फिक्स क्वेश्चन जो है वो आपको दिए जाएंगे 10 से 12, ज्यादा से ज्यादा 10 से 12। उसके लिए जो है अपन ये मेहनत करें, क्योंकि बाकी 10 से 12 जो है वो राजस्थान के आएंगे, तो उसके लिए अलग से मेहनत करेंगे। बात समझ में आ गई? तो यहां से आपका कवर हो जाएगा। इसके बाहर कुछ पढ़ना भी मत, पहले कह रहा हूं, बाद में आप पढ़ाई करिएगा शांति से। क्लास अटक गई, अटक गई, कोई नहीं अटकी है, आप तो पढ़िएगा, इसके बाहर जो है कुछ मत करना, आप शांति से रहिएगा। हाँ जी ओके। तो अगला देखिएगा, अगला हो जाएगा जो है डेवन ब्रोवा के साथ आईपीएल में संयुक्त रूप से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन हो जाएंगे? आईपीएल में जो है सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन हो जाएंगे? चलिए डेविन जो है डेविन ब्रोवा यानी कि ब्रावो, अपन देखते हैं ब्रावो के साथ में जो है सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले व्यक्ति कौन हो जाएंगे? आईटीजी के कब तक कराओगे? बहुत जल्दी करवा देंगे, ठीक है। कौन हो जाएंगे? चहल, यदुवेंद्र चहल, चलिए कौन करवाएगा? ओके, यजुवेंद्र चहल, याद रखिएगा यजुवेंद्र चहल। इसके बाहर कुछ मत पढ़ना, अगर पढ़ने जाओगे तो फंस जाओगे, रह जाओगे। एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत के लिए किसने रजत पदक जीता? बहुत इंपॉर्टेंट है। खेल से रिलेटेड दो प्रश्न आपके आएंगे, खेल से रिलेटेड दो प्रश्न आएंगे, एक दो प्रश्न आपके अवार्ड से रिलेटेड आएंगे, खेल से आएंगे, अवार्ड से आएंगे, एक दो प्रश्न जिनका निधन हुआ है वहां से आएंगे। इस तरीके से प्रश्नों का डिवाइडेशन किया जाएगा, तो एक एक अलग अलग प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए एक डेढ़ घंटे से ज्यादा हो गया, पानी नहीं पिया, अभी पी लेते हैं, चलो ठीक है। इस प्रतिस्पर्धा का आयोजन जो हुआ था वो हुआ था क्यूबा में। इस प्रतिस्पर्धा का आयोजन जो है कहां पर हुआ था? क्यूबा में, ठीक है। तो बात करें प्रवीण चित्रवेल ने जो है यहाँ जीता है, हालांकि जो है इसका आयोजन जो है बात करेंगे क्यूबा में, तो चलिए इसका आयोजन जो है कहा हुआ था, हालांकि एशियन वाला है, ठीक है। तो एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप भारत के वेट लिफ्टर किसने जीता था? याद रखिएगा किसने जीता था? तो जेरेमी हो जाएगा, कहाँ चले गए? जेरेमी जो है लाल रिनुंगा, जेरेमी लाल रिनुंगा ने जो है जीता है। किसने जीता है? सॉरी बी हो जाएगा, अगले क्वेश्चन का है वो तो। जेरेमी लाल रिनुंगा ने जीता है। और ये जो है इन्होंने 67 किग्रा बार में, याद रखिएगा इनका भार जो है कितना है, जो है 67, लेकिन इन्होंने 141 केजी जो है वेट लिफ्टिंग जो है उठाया था, यानी कि 141 केजी जो है किग्रा भार उठाकर भारत को रजत पदक दिया था, क्लियर। और रूस के सविन आइडू को जो है 5-0 से हरा दिया था, याद रखिएगा रूस के जो सविन आइडू थे उनको जो है इन्होंने हराया था, और ये क्यूबा में हुआ था, याद रखिएगा। चलिए हाँ जी, सॉरी ये क्यूबा में नहीं हुआ था, वापस ध्यान रखिएगा, मैंने लिखा नहीं इसलिए बोल दिया, अगले क्वेश्चन का बोल दिया था, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, अगला देखिए, किस भारतीय एथलीट ने पुरुषों की ट्रिपल जंप स्पर्धा का नेशनल रिकॉर्ड बनाया? इसका रिकॉर्ड कितना है? 17.37 मीटर, 17.37 मीटर, ये इसका आंसर है। ये प्रतियोगिता हुई थी क्यूबा में, क्लियर है, ये प्रतियोगिता हुई थी क्यूबा में। प्रवीण चित्रवेल, क्या आंसर हो जाएगा? प्रवीण चित्रवेल। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रवीण चित्रवेल, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रवीण चित्रवेल। और ये प्रतियोगिता हुई थी आपकी कहां पर हुई थी? क्यूबा में, क्यूबा में हुई थी ये प्रतियोगिता। फिर से अगले प्रश्न की ओर देखिएगा, हाँ जी ओके। अगला देखिएगा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा भारतीय वायुसेना के हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन किया? कहां पर जो है भारतीय वायुसेना के हेरिटेज सेंटर का जो है क्या किया है? उद्घाटन किया है, ठीक है। तो रक्षा मंत्री वायुसेना ने, रक्षा मंत्री जो है उसने और वायुसेना ने तो कहां पर किया? देखो तो ये किया है चंडीगढ़ सरकार, एक तो जो है चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ और भारतीय वायुसेना दोनों के बीच में समझौता हुआ था, वहां पर किया। उसका उद्घाटन जो किया था VR Chaudhary, जो आपके एयर चीफ मार्शल है VR Chaudhary, उन्होंने जो इसका उद्घाटन किया था। तो इसका उद्घाटन जो है ये कहां पर इसका आयोजन किया गया था? तो चंडीगढ़ में। इस सेंटर का उद्घाटन जो है कहां पर किया गया? चंडीगढ़ में, है ना। ये किसने किया था? VR Chaudhary ने, air chief marshal, air chief marshal, ठीक है। तो एयर चीफ मार्शल जो है VR Chaudhary, किसने किया था? तो VR Chaudhary ने, air chief marshal VR Chaudhary ने जो है किया था। और ये कहां से हो जाएगा? चंडीगढ़। कहां से हो जाएगा? चंडीगढ़ से। नहीं नहीं, हाँ जी, ये कौन सा हो जाएगा? चंडीगढ़ हो जाएगा। क्लियर। चलिए फिर से अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, विश्व एथलेटिक दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोबारा से परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। ओके, विश्व एथलेटिकल चैंपियन जो है दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ठीक है, चलिए, तो ये प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अब इसके लिए जो है ना थीम भी है, थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, एथलेटिक्स फॉर ऑल। थीम क्या हो जाएगी इसकी? थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, थीम याद रखिएगा, थीम एथलेटिक्स फॉर ऑल है ना, याद रखिएगा, athletics for all, for all, athletics for all, ये थीम है। ठीक है, athletics for all, it's a new beginning, यानी कि a new beginning, a new beginning, a new beginning हो जाएगी। क्लियर, तो ये हो जाएगी अ न्यू बिगिनिंग, और ये हो जाएगा 7 मई को। ये जो हो जाएगा वो कब हो जाएगा? 7 मई को हो जाएगा। क्लियर है। चलिए, तो ये हो जाएगा वो कब हो जाएगा? 7 मई को हो जाएगा। ठीक है, ओके। फिर अगला देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर, किसे कोल इंडिया के नए चीफ के रूप में जो है नियुक्त किया है? किसे जो है कोल इंडिया के नए चीफ के रूप में जो है नियुक्त किया गया है? ठीक है, कोल इंडिया जो है उसके नए चीफ कौन हो जाएंगे? ठीक है, चलिए फटाफट से बताइएगा। ओके, और ये हो जाएंगे आपके <clears throat> बहुत बड़े नाम है इनका, देखो पोलावुरापु मल्ली खर्जुन प्रसाद, पोलाविराकू मल्लिकार्जुन प्रसाद हो जाएंगे। ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा? तो पोलाविराकू मल्लिकार्जुन प्रसाद। ठीक है, हाँ जी, athletic for all and new beginning, अन्य बिगिनिंग नहीं, अ न्यू बिगिनिंग। सर कब तक चलेगी क्लास? 100 प्रश्न होते ही जो है क्लास रुक जाएगी, क्योंकि 100 ही प्रश्न है अपने। ठीक है, अगला देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर, किस राज्य सरकार ने जो है डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड बनाने की घोषणा की है? जो डिज्नीलैंड है ना, डिज्नीलैंड के आधार पर जो है कौन सा हो जाएगा? देखो जो डिज्नीलैंड है तो डिज्नीलैंड के आधार पर जो है रामालैंड कौन सा हो जाएगा? रामालैंड जो है बनाने की जो है क्या करी है, घोषणा करी है। तो वो कौन सी राज्य सरकार हो जाएगी जिसने डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड बनाने की जो है क्या करी है, घोषणा करी है। और ये रामालैंड जो है वो कहां पर बनेगा? तो ये बनेगा जो है अयोध्या में। ये कहां पर बनेगा? तो ये बनेगा आपके अयोध्या में बनेगा। कहां पर बनेगा? ये अयोध्या में बनेगा। ठीक है, तो रामालैंड की बात की जाए तो ये कौन सा हो जाएगा? उत्तर प्रदेश हो जाएगा। और ये कहां पर बनेगा? तो अयोध्या में बनेगा। याद रखिएगा कहां पर बनेगा? अयोध्या। तो यूपी की सरकार द्वारा जो है इसको जो है क्या किया गया, तो कंफर्म किया गया। ये योजना जो है यूपी की जो है उसके तहत बनाया, राम जी के जीवन पर आधारित जो है यहाँ पर लैंड स्थापित किया जाएगा। ये समझ लीजिएगा भगवान राम के जीवन के बारे में जो है बताया जाएगा, भगवान राम के जीवन के बारे में, मतलब एक टूरिस्ट बना दिया गया। अब इसको जो भी टूरिस्ट आएंगे वो राम भगवान तो देखेंगे ही देखेंगे। पता है आपको, देखिए इंग्लैंड से आएगा ना कोई भी, राम मंदिर तो देखेगा ही देखेगा, 100% देखेगा। अब यूपी का डेवलपमेंट जो है कृष्ण और राम दोनों ही वही है, तो यूपी का आप डेवलप पर्यटन देखिएगा स्थिति। चलिए अगला देखिएगा। हाँ जी, अडानी समूह ने किस राज्य में राज्य में देश में पहला एकीकृत डेटा सेंटर स्थापित करेगा? यानी कि अडानी समूह किस राज्य में देश में पहला एकीकृत डेटा स्थापित जो है समूह स्थापित करेगा, यानी कि ये पहला जो है यहीं पे करेगा, ठीक है। अडानी इंटरनेशनल एंटरप्राइजेज वाली जो कंपनी हो जाएगी, जो अडानी कॉन्क्लेक्स है ना, ये कंपनी जो हो जाएगी, उस कंपनी ने जो है पहला एकीकृत डाटा स्थापित करने की बात करी है। तो पहला एकीकृत डाटा स्थापित जो है ये कहां पर करेगा, तो एक बार फटाफट से कमेंट करके बताइएगा। बिल्कुल हाँ जी, कहां पर करेगा ये जल्दी से बताइए कमेंट करके। ओके हाँ जी, ओके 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 ओके, फटाफट से बताइएगा कमेंट करके। चलिए हाँ जी, नहीं वेस्ट बंगाल नहीं होगा, सोच लो क्या आंसर हो जाएगा। हाँ जी, विजांग के साथ में याद रखिएगा, विजांग पार्क कहां पर स्थापित किया जा रहा है, ये हो जाएगा विजांग के साथ में। जो विजांग पार्क स्थापित किया जा रहा था, इस विजांग पार्क के साथ में हो जाएगा ये विजांग पार्क। तो विजांग पार्क जो है वो कहां पर स्थापित किया जा रहा था, तो वो आंध्र प्रदेश में किया जा रहा था। तो विजांग पार्क जो है वो कहां पर स्थापित किया जा रहा था, तो विजांग पार्क आपका आंध्र प्रदेश में स्थापित किया जा रहा था, और ये विजांग पार्क के साथ में ही हो जाएगा आंध्र प्रदेश। सोचिए। अगला प्रश्न देखिए, किस खिलाड़ी ने अप्रैल महीने के लिए ICC men's player of the month का अवार्ड जीता था? अप्रैल महीने के लिए, अप्रैल महीने के लिए चलिएगा, अप्रैल माह के लिए ICC men's player of the month का अवार्ड जीता था, ठीक है, किसने जीता था? और ये अब तो जो है ये तो अप्रैल की बात कर रहे हैं, इसलिए जो है इसका आंसर जो है मुझे फखर जमन करना पड़ेगा, लेकिन जो है अप्रैल के बाद जो है, ठीक है, हाँ जी, फखर जमन करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैच भी कैसे कैसे देशों के साथ में खेलते हैं, जिन मैचों से ऊपर, अब ये ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका इनके साथ में खेले तो इनके ये कभी रिकॉर्ड बने नहीं, मेरे को पता समझ में नहीं आता है कि इनके रिकॉर्ड ये कैसे बन गए, क्योंकि मैं ज़्यादा मैच देखता नहीं हूँ। ये वर्ल्ड कप हुआ वो पूरा देखा था, लेकिन बाद में इनको ये बाबर वाबर ये कैसे बन जाते हैं समझ में नहीं आ रहा है मेरे को। इनको बाबर को मिल गया, इसको फखर जमान को मिल गया, शाहीन अफरीदी को मिल गया, कैसे मिल गया ये समझ में नहीं आता इनको। ये कौन से किसके साथ मैच खेलते, खुद ही खुद ही खेल के ले लेते हैं क्या अवार्ड, या फिर जो है कैसे ले लेते, समझ में नहीं आता है, है ना, क्योंकि इनकी इतनी कैपेसिटी कहाँ है कि ये ले ले। चलो लगातार नॉन स्टॉप तो हारे जा रहे, हारे जा रहे, हारे जा रहे। चलो, भारत ने किस देश के साथ मिलकर सीतवे बंदरगाह का उद्घाटन किया था? सीतवे बंदरगाह का जो है क्या किया है, उद्घाटन किया है, किस देश के साथ में मिलकर के? चलिए, तो किस देश के साथ में जो है मिलकर के जो है सीतवे बंदरगाह का जो है क्या किया है, उद्घाटन किया है। ये अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए कौन सा देश हो जाएगा, तो ये म्यांमार हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, तो भारत के साथ में कौन सा हो जाएगा, म्यांमार। याद रखिएगा सीतवे बंदरगाह, बंदरगाह का नाम क्या हो जाएगा, सीतवे बंदरगाह। तो ये सीतवे बंदरगाह, ठीक है, सीतवे बंदरगाह। देखो जिस देश के पास समुद्र है उनका तो अर्थव्यवस्था जो है रुकती नहीं है, अर्थव्यवस्था जो है लगातार निरंतर जो है चलती रहती है। याद रखिएगा कौन सा हो जाएगा, म्यांमार हो जाएगा, है ना, पड़ोसी देश है। कौन सा देश है, पड़ोसी देश है। चलिए हाँ जी, फिर देखिएगा अगला क्वेश्चन देखिए, एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? बहुत प्यारा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुल कितने जो है रजत पदक जीते हैं, है ना। चलिए ओके, हाँ जी, फटाफट से बताइए कुल कितने जीते हैं। हाँ जी ओके। और इसका आयोजन जो है कहाँ हुआ था? दक्षिण कोरिया में। इसका आयोजन जो है वो कहाँ हुआ था? तो दक्षिण कोरिया में, ठीक। और भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो दक्षिण कोरिया में इसका आयोजन हुआ और भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो 3 पदक जीते हैं। कितने पदक जीते हैं? 3। हाँ जी, भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने कुल 3 पदक जीते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा? दक्षिण कोरिया। भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? 3 पदक जीते हैं, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी ओके, ठीक है, फिर से आगे बढ़ते हैं और अगला देखिएगा। हाँ जी, इंडिया पोस्ट ने लॉजिस्टिक सर्विस के लिए किसके साथ में ज्ञापन समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? इंडिया पोस्ट, जो इंडियन पोस्ट है उसने जो है किसके साथ में लॉजिस्टिक सर्विस के लिए जो है ज्ञापन जो है क्या किया है, हस्ताक्षर किए है। किसके साथ में बात है? मई की। देखिए ओके, हाँ जी, कौन सा हो जाएगा? देखो तो ये हो जाएगा, देखो एक तरफ तो हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? ठीक है, तो इंडियन पोस्ट की बात करेंगे, कौन सा हो जाएगा? इंडियन पोस्टर की। तो इंडियन पोस्टर की बात करेंगे तो इंडियन पोस्ट ने जो है लॉजिस्टिक सर्विस के लिए, ये नोट कर लीजिएगा, लॉजिस्टिक सर्विस के लिए, लॉजिस्टिक सर्विस के लिए जो है याद रखिएगा कौन सा हो जाएगा? तो Confederation of All India Traders के साथ में किया था। किसके साथ में किया था? Confederation for All India Traders के साथ में किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखिएगा, देश की किस मेट्रो सेवा ने QR code वाले पेपर टिकट की शुरुआत की है? QR code वाले पेपर टिकट की शुरुआत की। अब ऐसे प्रश्न परीक्षा में नहीं आएंगे तो कौन से पेपर परीक्षा में आ जाएंगे बताइए मुझे, है ना? अब ऐसे नहीं आए तो फिर कौन से आ जाएंगे? यही आएंगे परीक्षा में। ठीक, देश के किस मेट्रो सेवा ने QR code वाले पेपर टिकट की जो है क्या करी है, शुरुआत करी है। और ऐसा करने वाला काम कौन कर सकता है? Delhi metro, Delhi metro. Clear. चलिए अगला देखिएगा क्वेश्चन, वॉर टाइम कवरेज के लिए किस प्रेस संस्था को पुलिंजर अवार्ड से सम्मानित किया? War time coverage, war time coverage के लिए जो है कौन सी ऐसी संस्था है जिनको जो है यहाँ पर जो है ये पुलिंजर अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया था? ये था एसोसिएटेड प्रेस। कौन सा था? Associated press. थोड़ा सा इसको लिखूंगा मैं, एसोसिएटेड प्रेस हो जाएगा। ये कौन सा हो जाएगा? एसोसिएटेड प्रेस, ठीक है। एसोसिएटेड प्रेस जो है इसको जो है वॉर टाइम, अब इसने जो है कौन से वॉर को जो है कवरेज किया था? इसने जो है रूस प्लस यूएस प्लस यूक्रेन वार को जो है क्या किया था, कवरेज किया था। वार को जो है क्या किया था, कवर किया था। तो रूस यूक्रेन वार को जो है इन्होंने क्या किया था, कवर किया था। तो इन्होंने कवरेज जो है रूस और यूक्रेन वार को जो है क्या किया था, कवरेज किया था, ठीक है। और न्यूयॉर्क टाइम जो है, ठीक है, न्यूयॉर्क टाइम जो है उसको भी रूस यूक्रेन की अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए प्रतिष्ठित अवार्ड मिला था। तो न्यूयॉर्क टाइम को भी मिला था, लेकिन ये प्रेस के लिए जो है ये याद रखिएगा एसोसिएटेड प्रेस। और अगर पत्रिका की बात की जाए तो न्यूयॉर्क टाइम्स को जो है और अवार्ड मिला था। न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी जो इसका जो है क्या किया था, कवरेज किया था। तो न्यूयॉर्क टाइम्स ये याद रखिएगा, न्यूयॉर्क टाइम्स जो है वो भी याद रखना है आपको, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो ये हो जाएगा न्यूयॉर्क टाइम्स, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। न्यूयॉर्क टाइम की जो है अपन क्या कर लेंगे, बात कर लेंगे। फिर से अगला देखिएगा नेक्स्ट, हरे कृष्णा हेरिटेज टावर का निर्माण किस शहर में किया जा रहा है? हरे कृष्णा हेरिटेज टावर का निर्माण जो है वो किस शहर में किया जा रहा है? देखो एक बार तो जो है मैं आपको बता दूं कि अपने जो है आज क्वेश्चन 100 ही है, लेकिन इसके क्वेश्चन और 90 और है। तो अगर आप चाहो तो मैं इसको आज ही करवा सकता हूं, और अगर आप चाहोगे ना तो इसको कल करवाऊं तो कल भी करवा सकता हूं। जितना वोटिंग ज्यादा आया ना वो करवाऊंगा जो है ना, ठीक है। तो अगर आप कहोगे तो आज तो आज करवा लेंगे, और आज कहोगे तो कल, और कल करवा देंगे, जैसा कहोगे। देखो देखिए समझिएगा, हरे कृष्णा हेरिटेज टावर निर्माण जो है वो किस शहर में किया जा रहा है, ठीक है। तो ये देखो 400 फीट की ऊंचाई पर बनने वाला टावर है ये मतलब जमीन से 400 फीट की ऊंचाई से 200 करोड़ रुपए की लागत से इसको बनाया जाएगा। कितने करोड़ की लागत से? 200 करोड़ की लागत से इसको बनाया जाएगा। कौन सा हो जाएगा ये? तेलंगाना में। और तेलंगाना में भी तेलंगाना की राजधानी कौन सी हो जाएगी? हैदराबाद। तेलंगाना में भी तेलंगाना की राजधानी कौन सी हो जाएगी? हैदराबाद। हरे कृष्णा हेरिटेज टावर का जो है क्या किया जा रहा है, निर्माण किया जा रहा है हरे कृष्णा। और ये वेंकटेश स्वामी के मंदिर काकतीय वास्तुकला तत्वों के रूप में जो है तेलंगाना में विरासत को जो है प्रदर्शित करेगा। तो ये वेंकटेश स्वामी से संबंधित है, वेंकटेश स्वामी से संबंधित है, याद रखिएगा। कौन से स्वामी से संबंधित है? वेंकटेश स्वामी से संबंधित है। और काकतीय वास्तुकला जैसे तत्वों पर आधारित होगा। कौन से वास्तुकला? काकतीय। तो काकतीय वास्तुकला ये हो जाएगा आपका काकतीय वास्तुकला। हाँ जी ठीक है, काकतीय वास्तुकला। ओके चलिए, हाँ जी आज करवा दो, आज करवा दो, ठीक है। थोड़े से ऊपर गए, मैं देख नहीं पाया, फिर से कर लीजिए, कोई बात नहीं, एक बार, है ना। संख्या अब बराबर अपन अच्छी चल ही रहे हैं, तो मैं सोच रहा हूँ कि आज ही कर लेते हैं। हैदराबाद हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा ये? हैदराबाद हो जाएगा, ठीक है, ओके। कल करवाएंगे, जितना कल करेंगे उतना लेट जाएंगे फिर, अब मुझे मत कहना। अगला देखिए, मई 2023 तक भारत में महत्वपूर्ण लिथियम भंडार जो है कहाँ खोजे गए? बहुत इंपॉर्टेंट है, आंसर करिए, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए चलिए आंसर करिए एक बार फटाफट से। मैं तब तक जो है उसको कॉल करके पूछ लेता हूँ मेरे जो टेक्निकल टीम को, क्या वो 90 प्रश्न की पीडीएफ मुझे अभी दे सकता है क्या? अगर दे सकता है तो मैं अभी ले लूंगा, ठीक है। चलो तो लिथियम के भंडार जो है कहाँ मिले थे? तो वो जम्मू कश्मीर में मिले, सॉरी कहाँ मिले हैं? राजस्थान में मिले हैं, राजस्थान के डेगा। पूरा ही मटेरियल है अपने पास, मटेरियल बहुत है, टेंशन मत लीजिए। फिर अगला देखिएगा, हाल ही में किस देश का अंतरिक्ष यान 274 दिनों बाद पृथ्वी पर लौटा? पता है ये जो अंतरिक्ष यान था ये याद रखिएगा, ये भारतीय, ये डेगाना में खोजा था राजस्थान में, ठीक है। और ये उस समय जो है वो मार्केट में था, इसके बारे में प्रश्न बहुत पूछे जा रहे थे, क्लियर, क्योंकि जो है, हाँ जी। अगला देखिएगा यहाँ पर जो हो जाएगा, हाल ही में किस देश का अंतरिक्ष यान 274 दिनों के बाद पृथ्वी पर लौटा है? पता है ये जो है एक मतलब ये समझ लीजिएगा कि चीन का है, ये किसका है? चीन का है। और ये गुप्त जो है स्पेसक्राफ्ट था, गुप्त स्पेसक्राफ्ट जिसका दुनिया को पता नहीं था, याद रखिएगा, ठीक है। ये अब लौट के आया 274 दिनों के बाद में, 274 दिनों के बाद में लौट के आया। ये किसका था? चीन का था। ऐसे कारनामे कौन कर सकता है? चीन ही कर सकता है, अमेरिका नहीं हो जाएगा, चीन होगा, ठीक है, हाँ जी। फिर से देखिएगा अगला, किस मंत्रालय ने learning management information system Saksham launch किया है? कौन सा मंत्रालय था, किस मंत्रालय ने learning management information system launch किया है? तो लर्निंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम जो सक्षम है वो कौन से मंत्रालय द्वारा जो है क्या किया गया, लॉन्च किया गया, ठीक है, ओके। तो कौन सा मंत्रालय हो जाएगा? देखो ये जो मंत्रालय हो जाएगा इसमें मैं बता दूं लर्निंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, इसमें क्या होगा? इसमें जो पेशेवर जो कार्मिक होंगे, पेशेवर जो स्वास्थ्य कार्मिक होंगे, पेशेवर स्वास्थ्य कार्मिक, पेशेवर स्वास्थ्य जो कार्मिक होंगे ये उनके लिए है। पेशेवर जो स्वास्थ्य कार्मिक होंगे ये उनके लिए होंगे, यानी कि जो स्वास्थ्य कार्मिक होंगे उनको गाइडेंस के लिए ये एप्लीकेशन है। तो ये उनके लिए जो है सक्षम का शुभारंभ जो है किया गया और इसका स्वास्थ्य सचिव जो है राजेश भूषण, इसका जो है शुभारंभ जो उसके द्वारा किया गया था। और ये सक्षम एप्लीकेशन है, तो ये स्वास्थ्य विभाग द्वारा जो है इसका आयोजन किया गया, यानी कि जो है इसको लॉन्चिंग किया गया स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा। इसलिए कि जो स्वास्थ्य जो कर्मचारी है, यानी कि जो GNM ANM जो कर्मचारी है, जितने भी जो कर्मचारी है, कर्मचारी को लर्निंग, कर्मचारियों के लिए जो है लर्निंग ऐप हो जाएगा। ये कौन सा ऐप हो जाएगा? ये एक प्रकार से कर्मचारियों के लिए लर्निंग ऐप हो जाएगा। जो स्वास्थ्य कर्मचारी है उनको कुछ भी सीखना है तो वो यहाँ से सीख सकते हैं। ये कौन सा ऐप हो गया? लर्निंग ऐप हो गया स्वास्थ्य कर्मचारी। इस ऐप का उद्घाटन जो है राजेश भूषण जो थे उन्होंने किया था। किसने किया था? राजेश भूषण ने। तो इसका उद्घाटन जो है वो किसने किया है? राजेश भूषण द्वारा जो है इसका जो है क्या किया गया, उद्घाटन किया गया। तो ये मान के चलेगा कि स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जो है इसको शुरू किया गया। तो ये जो है स्वास्थ्य को लेकर के बात की जाएगी। भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक पर 1.73 करोड़ का जुर्माना लगाया था, है ना। अलग अलग बैंकों पर अलग अलग जुर्माने लगाए हैं इन्होंने, तो किस बैंक पर जो है 1.73 करोड़ का जुर्माना लगाया था, ठीक है। चलिए अब देखो अलग अलग प्रकार से इन्होंने उल्लंघन करते हैं तो उस समय जो जुर्माना लगाते हैं। चलिए तो अभी जो है SHBC bank कहाँ चली गई, उस पर जो है क्या लगाया था इन्होंने, जुर्माना लगाया था। तो SHBC bank पर जो है इन्होंने जुर्माना लगाया था 1.73 करोड़ का। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी, किस राज्य ने स्टेट रोबोटिक्स फ्रेमवर्क नाम से एक नई पॉलिसी जो है वो पेश की है? स्टेट रोबोटिक्स फ्रेमवर्क के नाम से जो है एक नई पॉलिसी लॉन्च की है, एक नीति लागू की है, ठीक है। एक नई नीति जो है क्या करी है, लॉन्च की है। कौन सा राज्य हो जाएगा, जो अभी मार्केट में है, याद रखिएगा। चलिए कौन सा राज्य हो जाएगा, और यह एक आत्मनिर्भर रोबोटिक इकोसिस्टम स्थापित करने वाली पॉलिसी है, आत्मनिर्भर। ओके देखिएगा, हाँ जी, इसको जो अखिल भारतीय रोबोटिक एसोसिएशन के सहयोग से तैयार की गई है तेलंगाना की IIT विभाग द्वारा, याद रखिएगा। और ये टेक्नोलॉजी के बारे में बात करेंगे, ये हो जाएगा तेलंगाना, ये क्या हो जाएगा, तेलंगाना की बात करेंगे, कौन सा हो जाएगा, तेलंगाना द्वारा, ठीक है, हाँ जी, कौन सा हो जाएगा, तेलंगाना द्वारा। धीरे धीरे आपके आंसरों में जो है वो क्या देखने को मिलती है, कमी देखने को मिलती है, क्योंकि current affairs है, हो सकता है कि आपको आंसर नहीं आ रहे तो कमी देखने को मिल सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। भारत ने आवश्यक आयात के लिए किस देश के 1 बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन जो है, किस देश को 1 बिलियन डॉलर की जो है क्रेडिट लाइन प्रदान की है? 1 बिलियन डॉलर की जो है क्या दी है, क्रेडिट लाइन जो है क्या करी है, प्रदान करी है भारत ने, ठीक है। प्लीज बातें मत करें, आंसर ना दे तो केवल पढ़े, लेकिन बातें मत करिए, साथ साथ में बातें करेंगे पता मजा नहीं आएगा, ठीक है। देखिए सुनिएगा, हाँ जी, देखिए किस देश ने जो है किस देश के साथ में जो है, ओके, हाँ जी, देखो पिछले साल जो है 2022 में श्रीलंका में आर्थिक संकट आया था। 2022 में जो है क्या आया था, श्रीलंका में जो है, श्रीलंका में जो आर्थिक संकट आया था, श्रीलंका में क्या आया था, श्रीलंका में आया था आर्थिक संकट। तो श्रीलंका में जो आर्थिक संकट आया था, है ना, उसको लेकर के जो है यहाँ पर ये अमेरिका ने 4 बिलियन डॉलर के लिए जो है इनको जो है क्रेडिट लाइन दी थी, याद रखेगा। तो इसने क्या किया था, 4 बिलियन डॉलर अमेरिकी डॉलर की जो है आपातकालीन सहायता जो है दी थी, याद रखेगा। तो ये बात समझ लीजिएगा कि अमेरिका ने जो है 4 बिलियन डॉलर की, अमेरिकी जो है 4 बिलियन डॉलर की जो है, याद रखिएगा, तो 4 बिलियन डॉलर जो है वो अमेरिका ने जो है 4 बिलियन डॉलर की जो है क्या करी थी, तो आपातकालीन सहायता दी थी। उसी में से 1 बिलियन डॉलर की बात यहां करता है, तो ये 1 बिलियन डॉलर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तो 1 बिलियन डॉलर हो जाएगा। तो 1 बिलियन डॉलर के लिए बात की गई थी, कितने बिलियन, 1 बिलियन डॉलर, और ये हो जाएगा श्रीलंका को, और ये भारत ने की थी, लेकिन ये 4 बिलियन डॉलर के अंतर्गत आती है। ये जो है किसके अंतर्गत आती है, 4 बिलियन डॉलर के अंतर्गत आती है। क्लियर। अगला देखिएगा, हाँ जी, अगला देखिएगा, संस्कृति मंत्रालय और my government ने किस नाम से एक सिंगिंग टैलेंट हंट लॉन्च किया है? यानी कि जो है संस्कृति मंत्रालय, एक मंत्रालय कौन सा हो गया, संस्कृति मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय। एक तो हो जाएगा आपका संस्कृति मंत्रालय जो कल्चरल जो मिनिस्ट्री है, और एक हो जाएगा माई जो है गवर्नमेंट। तो my government, इन दोनों ने मिलकर जो है कौन सा जो है कार्यक्रम जो है क्या किया है, लॉन्च किया है। इन दोनों ने मिलकर के जो है कौन सा कार्यक्रम जो है क्या किया है, लॉन्च किया है। ठीक है, फटाफट से बताइएगा। तो इन दोनों ने जो है ये जो है 10 मई को किया है। ये कार्यक्रम जो है कब पेश किया था, तो 10 मई 2023 को जो है ये लॉन्च किया है। कब लॉन्च किया है, जैसे इंडियन आइडल वगैरह चलते हैं ना उस तरीके से। ठीक है, चलिए क्या आंसर आ जाएगा? हाँ जी, क्या आंसर आ जाएगा, देखते हैं क्या आंसर देते हैं आप इसका। गायन गौरव, सुर संग्राम, कद युवा गायक और जो है युवा प्रतिभा, क्या आंसर दोगे आप इसका? हाँ जी, हाँ जी, क्या आंसर दोगे आप? हाँ हाँ ठीक है, कौन सा हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा? ओके, हाँ जी, हाँ जी, चलिए, हाँ जी, सोच समझ के आंसर दीजिएगा। हाँ जी, इसकी पीडीएफ मिल सकती है क्या? मिलेगी इसकी पीडीएफ, क्यों नहीं मिलेगी? ओके, हाँ जी, ओके, हाँ जी। कौन सा हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ठीक है, हाँ जी, क्या आंसर हो जाएगा इसका? सभी विद्यार्थियों ने आंसर दे दिया, कोई बी दे रहा है। अच्छा, कद युवा सुर संग्राम क्या हो जाएगा? युवा प्रतिभा हो जाएगा या फिर जो है गायन गौरव हो जाएगा? एक बार फटाफट से फिर से आंसर दे दीजिएगा। चलिए, हाँ जी, ओके ओके सर, थोड़ा फास्ट कीजिए, इसका आंसर तो दे दो, फास्ट कर लेंगे। हाँ जी, युवा प्रतिभा जो है सिंगिंग टैलेंट हंट लॉन्च किया है, युवा प्रतिभा, क्या आंसर हो जाएगा? ठीक है, अलीशा जी, वर्मा जी, हाँ जी, सबने सी दिया, ओके ओके, तो ये क्या हो जाएगा? युवा प्रतिभा, युवा टैलेंट, युवा प्रतिभा जो है वो इसको लॉन्च किया। अगला देखिएगा, हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस जो है कब मनाया गया? 3 तारीख को, 3 मई को। 3 मई 1787 से जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में संविधान में पहली बार जो है प्रेस की स्वतंत्रता को शामिल किया था, और वहीं से जो है 1993 से जो है यह दिवस मनाना स्टार्ट हो गया, 3 मई 1993 से। तो 1993 से दिवस शुरू किया है।
दिवस जो है वो कब से शुरू किया? 1993 से जो है यह दिवस शुरू किया है। ओके, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ठीक है, चलिए, ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए, ओके, हाँ जी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हाँ जी हाँ जी, ठीक है, 3 मई हो जाएगा। अगला देखिएगा, श्रीलंका ने मार्च 2023 में 3 मिलियन का बेल आउट पैकेज जो है हासिल किया। श्रीलंका ने मार्च 2023 में 3 मिलियन का बेल आउट पैकेज जो है वो हासिल किया है। वो किससे हासिल किया है वो बताइएगा। श्रीलंका ने, तो श्रीलंका ने जो पैकेज है ये वो आर्थिक संकट से जूझ रहा था ना, उस पे जो है यह जो है पैकेज जो है वो क्या किया था, जो यह जो पैकेज जो है उसको मिला है। तो ये कौन सा हो जाएगा फटाफट से बताइएगा। तो ये इसको मिला है IMF द्वारा, IMF द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी जो है फंड है, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा फंड जो हो जाएगा वहां से, तो ये इनको मिला है अंतरराष्ट्रीय मुद्रा फंड से। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगला देखिएगा, है ना, नेशनल टेक्नोलॉजी दिवस कब मनाया जाता है? लो देख लो, अब ये प्रश्न तो आपकी परीक्षा में आएगा। अब चलो इसका आंसर जो है कोई भी गलत ना करे, मैं चाहता हूं कि इसका आंसर जो है वो आप में से कोई भी गलत ना करे, ठीक है, फटाफट से बताइएगा। नेशनल टेक्नोलॉजी दिवस कौन सा हो जाएगा? नेशनल टेक्नोलॉजी दिवस की बात जो है अपन करेंगे, नेशनल टेक्नोलॉजी दिवस, ठीक है, चलिएगा। तो नेशनल टेक्नोलॉजी जो है वो प्रतिवर्ष जो है वो कब मनाया जाता है? ठीक है, तो नेशनल टेक्नोलॉजी दिवस जो है प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, फटाफट से बताइएगा। हाँ जी, कब मनाया जाता है प्रतिवर्ष? ओके, भावना दहेरिया जी कह रहे 11 तारीख, चलो 11 मई को, चलिए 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 चलिए, हाँ जी, फटाफट से आंसर कर दीजिएगा। प्रतिवर्ष जो है कब मनाया जाता है? ठीक है, तो हाँ जी, प्रतिवर्ष कब मनाया जाएगा फटाफट बताइएगा मुझे। हाँ जी हाँ जी, 11 मई को हो जाएगा, 11 मई प्रतिवर्ष जो है वो 11 मई को, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, महान फुटबॉलर एंटोनियो कार्बाजल का निधन हो गया, वह किस खेल के खिलाड़ी थे? यानी कि जो है महान जो फुटबॉलर थे एंटोनियो कार्बाजल का निधन हो गया, वह किस खेल के, किस देश के खिलाड़ी थे ये समझ लो, ठीक है। फुटबॉलर का किस देश के, देखो पहली बात तो ये फुटबॉलर थे, प्रश्न पूछा जा सकता है, अभी तो इसमें आ गया, प्रश्न में आ गया, इसलिए जो है फुटबॉलर थे। और ये कहाँ के थे? मैक्सिको के थे। ये कहाँ के थे? तो मैक्सिको के थे, फुटबॉलर थे। और ये कहाँ के थे? मैक्सिको के थे, याद रखिएगा। और इन्होंने जो है 93 साल की उम्र में इनका निधन हुआ है। कितने साल की उम्र में? 93 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। इन्होंने 5 जो है विश्व कप में भाग लेने वाले पहले मैक्सिकन खिलाड़ी है। 5 विश्व कप में भाग लेने वाले पहले मैक्सिकन खिलाड़ी, 5 विश्व कप में भाग लेने वाले पहले मैक्सिकन खिलाड़ी, भाग लेने वाले पहले मैक्सिकन खिलाड़ी, भाग लेने वाले पहले मैक्सिकन खिलाड़ी हो जाएंगे, ठीक है। तो पहले भाग लेने वाले पहले मैक्सिकन खिलाड़ी हो जाएंगे। और ये हो जाएगा आपका मैक्सिको, कौन सा हो जाएगा? मैक्सिको हो जाएगा। तो यहां पर हो जाएगा आपका आंसर क्या हो जाएगा? मैक्सिको हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, National Investment and Infrastructure Fund के अंतरिम एमडी सीईओ के रूप में जो है किसे नियुक्त? अंतरिम का मतलब होता है टेम्परेरी एमडी और सीईओ जो है वो किससे बनाया गया, यानी कि जो NIIF है, नेशनल इन्वेस्टमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर जो फंड है, उसके अंतरिम एमडी और सीईओ जो है वो किससे नियुक्त किया गया? तो वो हो जाएंगे राजीव धर जी। कौन हो जाएंगे? राजीव धर।
है ना। किसे नियुक्त किया गया? तो राजीव धर को जो है यहाँ पर क्या किया गया, नियुक्त किया गया। फिर से देखिएगा अगला, हाँ जी, आयुष मंत्रालय ने एकीकृत स्वास्थ्य अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ में समझौता किया था? उसके साथ में समझौता किया था जिसने वैक्सीन बनाई थी। किसके साथ में समझौता किया था? तो आयुष मंत्रालय ने एकीकृत स्वास्थ्य अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ में समझौता किया है? तो ये समझौता किसके साथ में किया है? तो एकीकृत यानी कि एकीकृत स्वास्थ्य अनुसंधान को बढ़ाने के लिए। तो आयुष मंत्रालय ने जो स्वास्थ्य अनुसंधान यानी कि स्वास्थ्य रिलेटेड जो रिसर्च होगी उस रिसर्च को बढ़ाने के लिए, यानी कि जो है स्वास्थ्य के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में उस रिसर्च को बढ़ाने के लिए जो है किसके साथ में जो है क्या किया है, समझौता किया है। तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में उस रिसर्च को बढ़ाने के लिए जो है आयुष मंत्रालय ने जो है आईसीएमआर द्वारा जो है कि आईसीएमआर के साथ में जो है क्या किया है, समझौता किया है। आईसीएमआर, एम्स नहीं, आईसीएमआर के साथ में जो है क्या किया है, समझौता किया है। तो ये समझौता किसके साथ में किया है, आईसीएमआर के साथ में। अगला देखिएगा, ISSF world cup 2023 में भारत के किस खिलाड़ी ने जो है कांस्य पदक जीता है? ठीक है, ISSF world cup 2023 में भारत के किस खिलाड़ी ने जो है कौन सा पदक जीता है, कांस्य पदक जीता है। चलिए, तो भारत की कौन सी खिलाड़ी जो है ये अजरबैजान की राजधानी बाकू में आयोजित हुआ था, याद रखिएगा अजरबैजान की राजधानी बाकू में इसका आयोजन हुआ था, अजरबैजान। तो अजरबैजान की राजधानी जो थी, अजरबैजान की राजधानी बाकू, बाकू में जो है इसका क्या हुआ था, आयोजन हुआ था। और देखो ये जो है ये भारत की निशानेबाज, यहाँ पे कौन सी हो जाएगी, निशानेबाज हो जाएगी रिदम सागवान। रिदम सागवान ने जो है 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट्स में जो है कांस्य पदक जीता था। तो ये हो जाएगी रिदम सागवान, कहाँ लिखा हुआ है रिदम सागवान, ये रहा रिदम सागवान। और रिदम सागवान की बात करूं तो इन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल, तो ये भी पूछा जा सकता है, 10 metre air pistol, air pistol आती है जो आप भी खरीद सकते हैं, 10 मीटर एयर पिस्टल, जिसमें जो है आपको लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो 10 मीटर एयर पिस्टल में जो है इन्होंने जो है रिदम जो है सागवान ने 10 मीटर एयर पिस्टल में जो है याद रखिएगा, तो इन्होंने जो है कांस्य पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक। कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है। इसका आयोजन जो है वो अजरबैजान की राजधानी बाकू में हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं सीधे सीधे टारगेट करके। फिर से देखिएगा अगला, हाँ जी अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला किसके द्वारा लिखित किताब the Indian metropolis जो है इंडियन मेट्रोपोलिस जो है डिसकंस्ट्रक्शनिंग इंडियाज अर्बन स्पेस जो है स्पेसेस का विमोचन किया गया। किसने लिखी है यह पुस्तक? यह पुस्तक जो है वो किसने लिखी है कि the Indian metropolis डिसकंस्ट्रक्शनिंग जो है इंडियाज अर्बन स्पेसेस का जो है विमोचन जो है वो किसने किया? अच्छा, विमोचन किया गया वो ठीक है, लेकिन किसके द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है? ठीक है, हाँ जी, ये पुस्तक जो है ये किससे रिलेटेड है? तो जो भारत के जो शहरी जो क्षेत्र है उसमें जो जो भी समस्या सामने आ रही है उसको लेकर के है। तो भारत के शहरी क्षेत्रों में, भारत के शहरी क्षेत्रों में, भारत के शहरी क्षेत्रों में सामने आ रही चुनौतियों को लेकर के यह पुस्तक है, याद रखिएगा, चुनौतियों को लेकर के जो है पुस्तक है। तो ये इनको चुनौतियों को लेकर के पुस्तक है। और ये पुस्तक किसने लिखी है? तो फिरोज वरुण गांधी। किसने लिखी है? फिरोज वरुण गांधी द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है? फिरोज वरुण गांधी द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। फिर देखिएगा अगला, संयुक्त राष्ट्र की वैश्विक मातृ मृत्यु दर, मातृ जन्म और नवजात मृत्यु के मामले में सूची में पहला देश कौन जो है, पहला देश कौन सा हो जाएगा? संयुक्त राष्ट्र संघ की वैश्विक मातृ मृत्यु, मृत जन्म <coughs> और जो है नवजात मृत्यु के मामले में सूची में पहला देश कौन सा है? सबसे ज्यादा जो है वहां पर जो है सबसे ज्यादा मृत्यु होती है। ठीक है, चलिए ओके, हाँ जी, हाँ जी, कौन सा देश हो जाएगा? ओके चलिए, हाँ जी, 2020-21 में इसके तहत 4.5 मिलियन मौतें हुई थी, 4.5 मिलियन मौत। ठीक है, ओके, कौन सा हो जाएगा? इंडिया हो जाएगा, भारत। कौन सा हो जाएगा? भारत हो जाएगा। क्लियर। अगला देखिएगा, हाँ जी, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय nurse, international counselling of nurses द्वारा यह दिवस मनाया जाता है। किसके द्वारा मनाया जाता है? International council of nurses द्वारा यह दिवस मनाया जाता है। और ये प्रतिवर्ष जो है वो 12 मई को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष जो है कब मनाया जाता है? 12 मई को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष जो है वो कब मनाया जाता है? तो 12 मई को मनाया जाता है। तो प्रतिवर्ष जो है 12 मई को मनाया जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ओके, तो ये दिवस जो है वो प्रतिवर्ष जो है वो 12 मई को मनाया जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। इसका आंसर डी हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगला क्वेश्चन, भारत ने किस एयरपोर्ट पर देश का पहला रीडिंग लॉज ओपन किया है? रीडिंग लॉज, देश का पहला जो है रीडिंग लॉज ओपन किया है, है ना, याद रखिएगा। नरेंद्र मोदी ने जो है इसका जो है क्या किया था? उद्घाटन किया था। क्लियर है। तो पीएम मोदी ने जो है संसदीय क्षेत्र में, है ना, तो वाराणसी के लाल बहादुर शास्त्री हो जाएगा। ये कौन सा हो जाएगा? लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो ये कहाँ चला गया? ये लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है कहाँ हो जाएगा? तो ये हो जाएगा वाराणसी में। तो यहाँ पर जो है रीडिंग लॉज, यानी कि जो है यहाँ पर जो है क्या रखी जाएगी भैया? ये जो है वाराणसी से जुड़ी पुस्तकें इस पर रखी जाएगी।
तो इसमें पुस्तकें जो रखी जाएगी वो कौन सी रखी जाएगी? तो इसमें पुस्तकें वाराणसी से जुड़ी, तो वाराणसी के इतिहास से जुड़ी जो है क्या रखी जाएगी, वाराणसी से जुड़ी जो है इसमें पुस्तकें रखी जाएगी। और ये रीडिंग लॉज का जो है, ओके ओके। अब यहाँ पर देखिएगा बहुत सारे कह रहे 4 क्वेश्चन और है, मुझे ऐसा लगता है कि अपन 100 क्वेश्चन और करेंगे, है ना। तो अपन आप लोग रेडी हैं, I hope, मुझे विश्वास है आप लोगों के साथ में, तो आप लोग रेडी होंगे और 100 क्वेश्चन मेरे ख्याल से और करेंगे अपन, 4 नहीं 100 क्वेश्चन और करेंगे, ठीक है, ओके। हाँ जी, ऐसा ऐसा थोड़ा ही होता है कि आप लोग ये कहो कि सर जो है 3 क्वेश्चन और है। भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नौसेना ने कहां पर 35वें कारपेट एक्सरसाइज का जो है क्या किया था, आयोजन किया था। भारतीय नौसेना और जो है रॉयल थाई सेना, इन दोनों ने जो है कहां पर किया था, ठीक है, ओके। तो ये कहां पर किया था? तो देखो एक बात की बात की जाए तो ये कहां पर जो है इसका आयोजन हुआ था, ठीक है। अब देखो इसका आयोजन जो है वो अंडमान निकोबार में, कहां चला गया, अंडमान हो जाएगा, तो ये हो जाएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, अंडमान में। चलिए मई 2023, हाँ जी, तो मई 2023 में किया था, 35वें नंबर का था, और कहां पर किया था? तो अंडमान निकोबार में किया गया था। अंडमान निकोबार में किस किस के बीच में किया गया था? तो भारत वर्सेस थाईलैंड। तो भारत वर्सेस में कौन हो जाएंगे? तो भारत वर्सेस क्या हो जाएगा? तो थाईलैंड हो जाएगा। तो भारत वर्सेस जो है क्या हो जाएगा? थाईलैंड। ओके, चलो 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 देखते हैं कितने लोग साथ में हैं, कितने लोग साथ में नहीं है। चलिए, हाँ जी सर, आज 100 क्वेश्चन बहुत है, ठीक है, तो फिर 100 ही करते हैं अपन। अगले क्वेश्चन की ओर देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। लेकिन हाँ कल ज्यादा करेंगे, फिर कल से 200-200 प्रश्न रोज करेंगे। कसम खाओ, प्रतिज्ञा करो कि हाँ सर कल से 200-200 प्रश्न रोज करेंगे, तो आज 100 पे छोड़ दूंगा, वरना जो है ना 200 करूंगा पूरा। इसलिए जो है पहले कसम खाओ कि सर करेंगे पक्का। गुची जो फैशन ब्रांड है, किसे ग्लोबल एम्बेसडर जो है के रूप में जो है गुची ने, गुची की ब्रांड है आपको पता ही है, तो ये कौन जो है ग्लोबल इसकी एम्बेसडर हो जाएगी? तो आलिया भट्ट हो जाएगी बेचारी। कौन सी हो जाएगी? आलिया भट्ट। कहाँ चली गई ये लो। और एक अंतिम प्रश्न जो आपके हिसाब से, कल से हम 200 प्रश्न करेंगे, ऐसे प्रतिज्ञा करो। चलिए हाँ जी, कि कल से 200 प्रश्न करेंगे। ओके, अगला, किस एक्टर को बर्लिन में विशेष ओलंपिक यात्रा के लिए एम्बेसडर के रूप में भारतीय दल में शामिल किया था? ठीक है, कौन सा एक्टर था वो? 16 से 25 जून को जो है किया जाएगा इसका आयोजन जो है 16 से 25 जून, 16 से 25 जून तक जो है इसका आयोजन किया जाएगा 2023 में। क्लियर है? तो 16 से 25 जून, और ये जो है जर्मनी के बर्लिन में है ना, इसका आयोजन जो है कहाँ हुआ था? सर आपकी कसम, वाह सर कल से करा देना प्लीज, कल से 200 क्वेश्चन, ठीक है, ओके ओके। चलिए सभी सभी जो है कल से 200 क्वेश्चन, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके, हाँ जी। हम्म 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 ठीक है। आयुष्मान खुराना कहाँ चले गए? ये रहे। अमिताभ बच्चन नहीं है, अजय देवगन भी नहीं है। हाँ जी हाँ जी, सबने मेरी कसम खा ली। ओके ठीक है, तो 100 प्रश्न हो गए। अभी और कितने प्रश्न बाकी है मई महीने के? अब देखो पार्ट 2 करना पड़ेगा, इसका क्या मतलब है? रोज ही अपन अलग अलग चले जाएंगे तो क्या मतलब होगा? अपने को रोज 200 प्रश्न खत्म करके इनको 12 दिनों में खत्म करना है, इनकी संख्या को ज्यादा लेके नहीं जाएंगे, वरना तो दूसरे फिर कब करेंगे, आप ही सोचिए। वरना ऐसे करते रहेंगे तो देखो लास्ट 192 प्रश्न है, खाली 92 प्रश्न और हैं, बहुत जल्दी हो जाएंगे 1-1.5-2 घंटे में। खाली 92 क्वेश्चन, 92 क्वेश्चन है, तो आराम से इजीली हो जाएंगे। ठीक है, तो कोई बात नहीं। हाँ जी, सो ग्राउंड <laughs> बैकग्राउंड में सॉन्ग चल रहा है, सॉन्ग इसलिए चल रहा है क्योंकि जो है क्लास आपकी ऑफ हो गई है, अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यहाँ तक बहुत है। Thank you so much. हाँ जी, रोज 200 करेंगे, अब कल से 200 करेंगे, वरना लेट हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। आज अपन इतना ही करा रहे हैं। हाँ जी सर, आज ही करा दो ना। नहीं आज नहीं करा रहे, कल करा देंगे। सभी विद्यार्थियों का यह कहना है कि सर कल कराएंगे, तो मैं कल भी करा दूंगा, लेकिन जो है कल से जो है 200 प्रश्न, अब कल 100 ही कर पाएंगे, क्योंकि कल 100 इसी के बचे हैं तो कल 100 ही कर पाएंगे। अब 200 200 जो है ना वो परसों से शुरू होंगे फिर, अब याद रखिएगा 200 200 प्रश्न जो है परसों से। हाँ जी, ओके सर, न्यू क्लास की बारी है। हाँ जी, अब नई क्लास आने वाली है, तो चलिए इसी के साथ जो है 100 प्रश्न I hope की। अच्छा एक बार ये कमेंट करके बता भी सकते हैं आपके कितने सही हुए, कितने आपके सही हुए, ये भी कमेंट करके बता दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ जी हाँ जी, तो चलिए अब नेक्स्ट पवन सर की, संजय सर की क्लास आने वाली है। Thank you so much, और इसी के साथ में जो है धन्यवाद।